नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग पेपर सेवन की चर्चा करेंगे। जैसा कि आप देख रहे होंगे Competition Community Community के यूट्यूब चैनल पे हम लोग लगातार संग्राम सीरीज में लेकर के आ रहे हैं ऐसे क्लासेज, ऐसे टॉपिक्स पर चर्चा जो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, न सिर्फ प्रीलिम्स के लिए बल्कि Mains एग्जाम के लिए भी। उसी क्रम में आज हम लोग चर्चा करने जा रहे हैं पेपर सेवन, पेपर सेवन का पार्ट थ्री, पेपर सेवन का पार्ट थ्री ये जुड़ा हुआ है। इस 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 पार्ट में आपको ज्यादातर पढ़ना है मानव विकास से संबंधित चीजें, Human Development, स्किल डेवलपमेंट, मानव विकास, कौशल विकास, ऐसी चीजें आपको इसके बारे में पढ़ना है तथा इससे जुड़े हुए जो भी संस्थान हैं उन संस्थानों के बारे में आपको इस पेपर में पढ़ना है। ये लेक्चर आपको पहले बता दें कि हम यहाँ पर लगातार तीन लेक्चर्स की सीरीज लेकर के आएंगे, जिसमें कोशिश होगी कि मैक्सिमम जितना ज्यादा से ज्यादा हो सके उतने टॉपिक्स को कवर किया जाए और जितना ज्यादा से ज्यादा हो सके सब विषयों पर चर्चा किया जाए। साथ ही जो इस साल Mains के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है उन टॉपिक्स पर ज्यादा फोकस किया जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग अपनी आज की series Sangram series paper seven part three से रिलेटेड। पहले देख लेते हैं कि कौन-कौन से टॉपिक्स आज कवर करने वाले हैं हम लोग। आज ज्यादातर वो टॉपिक्स कवर करने वाले हैं जो मानव विकास, मानव संसाधन से संबंधित है, मानव संसाधन के विकास से संबंधित है, कौशल विकास से संबंधित है और जनसांख्यिकी लाभांश यानी कि डेमोग्राफिक डिविडेंड से संबंधित है। इन तमाम विषयों पर आज चर्चा करेंगे, जैसे कि मानव संसाधन और उसका विकास आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर human resource and HR development, labour force and labour force participation की बात हम लोग कर रहे हैं। यहाँ पे कौशल विकास की चर्चा की जाएगी, एम्प्लॉयबिलिटी एंड प्रोडक्टिविटी, ये एक ऐसा टॉपिक है जिस पर बहुत ज्यादा कंफ्यूजन होती है। पढ़ना एम्प्लॉयबिलिटी है यानी नियोजिता है, और पेपर में ज्यादातर बच्चे नियोजन के बारे में लिखाते हैं। नियोजन और नियोजिता आर डिफरेंट, तो नियोजन के बारे में ज्यादातर लोग लिखाते हैं, पर हमें पढ़ना जो सिलेबस देखेंगे आप उसमें नियोजिता की चर्चा की गई और उत्पादकता की चर्चा की गई है। उसके अलावा मानव विकास और उससे संबंधित जो भारत में चुनौतियां हैं उसके बारे में चर्चा करेंगे, क्या क्या चुनौतियां। ये क्वेश्चन सीधा सीधा पूछा जाता है शॉर्ट नोट्स टाइप कि आठ नंबर में या दस नंबर में कि मानव विकास और भारत में उससे जुड़े चुनौतियों पर चर्चा करिए। तो इस तरह के सब टॉपिक्स को चर्चा कवर करेंगे हम लोग। सरकार द्वारा क्या कदम उठाए जाने, अगर चुनौतियां हैं तो जाहिर सी बात है उसका निदान करना पड़ेगा, उसके लिए सरकार के द्वारा कुछ कदम उठाए जाने चाहिए, तो उन उन योजनाओं की चर्चा करेंगे जो सरकार द्वारा उठाए गए हैं। और last but not the least, जनसांख्यिकीय लाभांश के बारे में चर्चा करेंगे, यानी डेमोग्राफिक डिविडेंड्स। डेमोग्राफिक डिविडेंड्स एक ऐसा टॉपिक है जो इस समय न सिर्फ छत्तीसगढ़ पीसीएस बल्कि आप कोई सा भी एग्जाम दे रहे होंगे उसके लिए इंपॉर्टेंट है। तो इस टॉपिक को समझने की आवश्यकता है कि जनसांख्यिकीय लाभांश या डेमोग्राफिक डिविडेंड होता क्या है। न सिर्फ परिभाषा पढ़ेंगे बल्कि इसके और भी क्या एस्पेक्ट्स हैं, इसका क्या दायरा है, क्यों महत्वपूर्ण है, भारत किस मुहाने पर खड़ा है और इसका भारत को क्या लाभ मिल सकता है, इन तमाम मुद्दों पर अब हम इस पर चर्चा करेंगे। तो ये कुछ टॉपिक्स हैं जिसके महत्वपूर्ण टॉपिक्स हैं जिस पर आज हम लोग चर्चा करेंगे। फिर बाकी कुछ टॉपिक्स हैं वो अगले सीरीज में लेकर के हम लोग आपके पास आएंगे। चलिए देख लेते हैं एक बार कि पुराने साल में सवाल क्या पूछे गए। 2020 की बात करें तो देखिए 2020 में मानव एचडीआई के बारे में पूछा गया, मानव विकास सूचकांक से। आप लगातार यहां पर देख पा रहे होंगे कि स्किल्ड ह्यूमन रिसोर्स यानी कि मानव संसाधन के महत्व की बात की गई है, मानव संसाधन विकास मंत्रालय का उद्देश्य क्या है, उनके कार्यों की चर्चा करने को पूछा जाता है। विकास है तो शिक्षा किस प्रकार उम्मीद है, किस प्रकार सहायक है, इसके बारे में पूछा गया है 2021 में। 2022 में देखेंगे तो पूछा गया है आपसे कि किस कौशल विकास उद्यमिता मंत्रालय के बारे में, एचआरडी के बारे में पूछा गया, कुछ चलाई द्वारा जारी प्रमुख योजनाओं की चर्चा करिए। ऐसे ही आप देखेंगे 2019 में पूछा गया कि अनएम्प्लॉयमेंट यानी एम्प्लॉयमेंट से संबंधित चीजें हैं, रोजगार परक चीजों की बात कर रहे हैं। छद्म रोजगारी के बेरोजगारी के प्रकार पूछे गए, छद्म बेरोजगारी क्या है, सामान्य स्थिति बेरोजगारी क्या है, जनानिकी लाभ पर पहले ही दो मार्क्स में सवाल पूछे गए हैं। और ये एक्सपेक्ट करिए कि डेमोग्राफिक डिविडेंड पर हो सकता है कि आने वाले वर्षों में इस साल या अगले साल इस पर बड़े सवाल पूछे जाने जा सकते हैं। Labour force participation rate L F P R, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। श्रम बल भागीदारी दर होता क्या है, कैसे डिफाइन करते हैं और बेरोजगारी कैसे मापी जाती है, इस पर सवाल पूछे जाते हैं। बेरोजगारी इस समय भारत सबसे ज्यादा इस समस्या से जूझ रहा है और इसलिए बेरोजगारी हर एग्जाम का फेवरेट टॉपिक है। कहीं पूछा जाता है कि बेरोजगारी कौन कितने तरह के होते हैं, कहीं पूछा जाता है कैसे मापी जाती है, कैसे कहीं पूछा जाता है कि बेरोजगारी के प्रकार कौन सा है। तो तमाम इन विषयों पर आप जैसा कि देख पा रहे होंगे कि लगातार आयोग लगातार इन चीज इन विषयों पर, इन टॉपिक्स पर सवाल पूछ रहा है। तो ऑब्वियस सी बात है ये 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 सीरीज और ये लेक्चर आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण होने जा रहा है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले सबसे पहले पढ़ना है मानव संसाधन और उसका विकास। मानव संसाधन होता क्या है और उसके उसके विकास के बारे में क्या होता है। ठीक है, यहां पर देख रहे होंगे लिखा होगा मानव संसाधन दरअसल उन लोगों का समूह है जो किसी संगठन, व्यवसायिक क्षेत्र, उद्योग या अर्थव्यवस्था का कार्यबल बनाते हैं। मानव संसाधन क्या है? उन लोगों का समूह है जो किसी संगठन, व्यवसायिक क्षेत्र, उद्योग, अर्थव्यवस्था के को कार्यबल को बनाते हैं। इसको समझने के पहले हमें यह समझना चाहिए कि मानव संसाधन की अगर बात कर रहे हैं आप, मानव संसाधन की बात कर रहे हैं आप, तो इसका मतलब ये है कि सबसे पहले हमें समझना चाहिए कि ये संसाधन क्या होता है।
संसाधन किसे कहेंगे? फिर जब संसाधन की परिभाषा पता चल जाएगी तो हम समझ सकते हैं कि मानव कैसे संसाधन के रूप में परिवर्तित किया जा सकता है, उसका सदुपयोग किया जा सकता है। एक बार जब ये क्लियर हो जाएगा तो हम अंडरस्टैंड समझ सकते हैं मानव संसाधन होता क्या। संसाधन उन तमाम चीजों को कहा जाता है जो प्रकृति प्रदत्त है, जो भगवान ने, जो नेचर ने इस धरती को दिया है, इस पृथ्वी को दिया है, वो सारी चीजें संसाधन है। लेकिन अगर यही प्रति, प्रकृति प्रदत्त चीजें जो लाभकारी हैं, साधन जो लाभकारी हैं, समझ रहे हैं? संसाधन किसे कहेंगे? प्रकृति प्रदत्त वो सारे साधन या प्रकृति प्रदत्त वो सारे वस्तुएं, चीजें जो मानव समाज के लिए, हमारे लिए लाभकारी हैं, वो कहलाएगा संसाधन। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए कि पानी है। पानी तब तक पानी ऐसे ही साधन पड़ा है जब तक हमारे लिए यूज का नहीं है। जैसे ही यह पानी हमारे लिए पेयजल के रूप में प्रयोग करते हैं, ये पानी हमारे लिए एक संसाधन बन जाता है, या अन्य उपयोग में करते हैं, जैसे हाइड्रो पावर प्लांट में यूज करते हैं, या पानी से बिजली बनाई जाती है टरबाइन को चला करके, या फिर पानी का तमाम और इस्तेमाल होता है, न्यूक्लियर पावर प्लांट में भी पानी का इस्तेमाल करते हैं। साधारण एक पेयजल से लेकर के इंडस्ट्री लेवल तक के इसके तमाम उपयोग हैं। इसलिए पानी हमारे लिए एक संसाधन बन जाता है। अगर यही पानी अगर प्रदूषित हो जाए, अगर यही पानी प्रदूषित हो जाए तो फिर ये हमारे लिए संसाधन नहीं रह जाता है। है तो पानी ही, है तो साधन ही, अभी भी प्रकृति प्रदत्त चीजें हैं, लेकिन अगर ये प्रकृति प्रदत्त चीजें हैं लेकिन अगर वो हमारे काम का नहीं है, प्रदूषित है, तो वो संसाधन नहीं है। लेकिन अगर वही प्रकृति प्रदत्त चीजें हमारे काम का है तो उसे हम कहेंगे कि संसाधन है। ठीक है, तो हमने संसाधन को क्या डिफाइन किया कि संसाधन उसे कहते हैं जो प्रकृति प्रदत्त हो और मानव समाज के लिए लाभकारी हो, हमारे लाभकारी हो, उसे कहेंगे संसाधन। अब सवाल आता है कि संसाधन प्रकृति प्रदत्त चीजों में देखिए पानी, बिजली, हवा, जितना कुछ आप सोच सकते हैं, ये सब एक संसाधन हो गए। तो फिर मानव कैसे संसाधन होगा? जाहिर सी बात है, मानव जो है इस धरती पर प्रकृति को दिया गया सबसे बड़ा उपहार है। मतलब human beings are the greatest gift given by the God to this planet. इस धरती पर सबसे बड़ा उपहार जो भगवान ने दिया वो मानव दिया है। क्यों? क्योंकि मानव ही वो, मानव ही वो प्राणी है, या मानव ही वो वो साधन है जो इन तमाम चीजों को, पानी, हवा, मिट्टी, इन सबको साधन से संसाधन में तब्दील करता है। बताइए, मिट्टी ऐसे ही पड़ी है, लेकिन जब तक उसको ईंट में न परिवर्तित किया जाए वो संसाधन नहीं बनेगा। जब तक मिट्टी है तब तक मिट्टी है, लेकिन जैसे ही मिट्टी को ईंट में परिवर्तित कर दिया तो वो संसाधन बन जाएगा। कौन परिवर्तित करेगा? मानव करेगा। पानी है, इसका पेयजल के रूप में इस्तेमाल करना या इसके इंडस्ट्रीज में इस्तेमाल करना कौन करेगा? मानव करेगा। हवा है, हवा से आप जानते होंगे कि इस पर तमाम तरह के सांस लेने से लेकर के टरबाइन तक के जहां तक भी हवा का इस्तेमाल हो सकता है, विंड विंड मिल के पास तक के इस्तेमाल हो सकता है। ये सब तमाम चीजें कौन करेगा? मानव ही करता है। सो, इसका मतलब ये हुआ कि जो प्रकृति प्रदत्त जितनी भी चीजें हैं, पानी, हवा, मिट्टी और तमाम चीजें, इन तमाम साधनों को संसाधन में परिवर्तित करने वाला कारक कौन है? मानव है। तो हम कह सकते हैं कि मानव प्रकृति का सबसे बड़ा उपहार है, अर्थात मानव अपने आप में एक संसाधन है, क्योंकि मानव मानव जो है समाज के लिए उपयोगी है, मानव ही समाज के लिए सारा काम करता है। सो मानव संसाधन का साधारण मतलब यह है कि जब मानव खुद का इस्तेमाल एक साधन के रूप, संसाधन के रूप में करे, अर्थात समाज के लिए लाभकारी कार्यों में करे, अर्थात वो उपयोगिता साबित करे, तो उसे कहेंगे आप मानव संसाधन। मानव संसाधन कैसे होगा? मान लीजिए कि एक व्यक्ति है, उसको कुछ नहीं आता है, वो बिल्कुल ऐसे ही पड़ा रहता है, कोई काम नहीं कर सकता है, तो वो मानव बोझ बन जाएगा। पर अगर वही मानव कुछ ऐसे स्किल सीख जाए, मान लीजिए वो बढ़ईगिरी कर ले, मान लीजिए वो कारपेंटर बन जाए, मान लीजिए वो कन्फेक्शनर बन जाए, हलवाई का काम सीख ले, या कुछ ऐसा काम सीख ले जो स्किल में आता हो, कौशल में आता हो, अगर वो कौशल सीख ले तो वो मानव अपने आप में साधन से संसाधन के रूप में परिवर्तित हो जाएगा। तो अगर आपसे पूछा जाए, अब देखिए इस परिभाषा को, जो परिभाषा हम लोग पढ़ रहे थे कि मानव क्या है, मानव दरअसल, मानव संसाधन दरअसल लोगों का वह समूह है जो किसी संगठन, उद्योग या अर्थव्यवस्था के लिए कार्यबल का निर्माण करते हैं। अर्थात कार्यबल का निर्माण मतलब वो व्यक्ति जो किसी उद्योग के लिए कार्य करते हो, उद्योग के लिए अपनी उपयोगिता साबित करते हो। मान लीजिए कि किसी उद्योग में प्रोडक्शन कैसे होगा, उत्पादन कैसे होगा, जब तक मानव उसमें जाकर के सम्मिलित नहीं होगा। तो मानव अपने मेहनत से, अपने स्किल से, कौशल से, अपने बुद्धि से, विजडम से क्या करेगा कि किसी भी संस्था को, किसी भी उद्योग को आगे ले जाने में, उसकी तरक्की करवाने में एक महत्वपूर्ण किरदार निभाता है। तो मानव संसाधन उन लोगों का समूह है जो किसी संगठन या व्यवसायिक क्षेत्र, उद्योग, अर्थव्यवस्था का कार्यबल बनाते हैं। सबसे पहले इसमें कार्यबल शब्द आ गया। पहली बात तो ये हमें समझना है कि मानव, हम लोगों ने क्या समझा अभी पिछले दो मिनट को अगर हम लोग समराइज करें तो ये कि जो भी प्रकृति प्रदत्त चीजें हैं वो एक साधन है, उनमें से एक मानव भी है। लेकिन अगर वही प्रकृति प्रदत्त चीजें उपयोगी हो जाए, अगर उसकी उपयोगिता साबित हो जाए, अगर वो हमारे काम के लिए यूज होने लगे तो उसको कहेंगे हम लोग संसाधन। मानव भी अपने आप में एक संसाधन है जो हर साधन को संसाधन में तब्दील करता है। फॉर एग्जाम्पल, मिट्टी से ईंट बनाना, ईंट से फिर घर बनाना, घर से महल बनाना, ये सब काम कौन करता है? मानव करता है। तो मानव अपने आप में एक साधन है। तो किसी, अब ये काम कहाँ आएगा? किसी इंडस्ट्री को चलाना है, किसी इंडस्ट्री को कौन चलाता है? मानव चलाते हैं। From the top to the bottom, चाहे उस इंडस्ट्री के मालिक से लेकर के, उसके मालिक से लेकर के नीचे जो श्रमिक काम करते हैं, ये सब क्या कर रहे हैं? किसी इंडस्ट्री के लिए, इंडस्ट्री को लाभकारी बना रहे हैं, उसके लिए अर्थव्यवस्था में योगदान दे रहे हैं। तो ये तमाम लोग क्या हैं? वो एक साधन को संसाधन में तब्दील कर रहे हैं और ये खुद भी अपने आप में संसाधन है। यानी कि मानव संसाधन उन लोगों का समूह है। चलिए यहां तक आई होप कि इसमें बहुत क्लियर हो गया होगा। फिर है कि कार्यबल, इसमें एक शब्द का इस्तेमाल हुआ कार्यबल। कार्यबल क्या चीज होती है? देखिए, पहले तो मानव और जनसं-, मानव संसाधन के बारे में हम लोगों ने ये क्लियर कर लिया कि मानव अपने आप में एक सबसे बड़ा संसाधन है जो तमाम साधनों को संसाधन में परिवर्तित करता है। अगर आपसे पूछा जाए सिंपल परिभाषा कि मानव संसाधन वो साधन जो तमाम प्रकृति प्रदत्त चीजों को संसाधन में परिवर्तित करता है वो है संसाधन। उसके बाद फिर हमने पढ़ा कि श्रम बल या कार्यबल, क्या हर व्यक्ति कार्य करेगा? जनसंख्या क्या क्या मानव, हर मानव काम कर सकता है? नहीं। मानव को भी किसी देश की जनसंख्या को अगर आप तब्दील कर बांटेंगे तो इस जनसंख्या में डिफरेंट डिफरेंट होता है। जैसे जीरो से पंद्रह साल के लोग हो सकते हैं, पंद्रह से चौंसठ साल के लोग हो सकते हैं, एंड पैंसठ प्लस होते हैं। जनसंख्या को, मानव जनसंख्या को तीन भाग में बांटा जा सकता है उम्र के आधार पर, ठीक है। जीरो से पंद्रह आयु वर्ग, पंद्रह से चौंसठ आयु वर्ग, पंद्रह से पैंसठ प्लस आयु वर्ग। आमतौर पे किसी जनसंख्या में जीरो से पंद्रह वाले औसत वर्ग वाले लोग क्या करते हैं? या तो स्कूल जाते हैं, शिक्षा दीक्षा में ग्रहण करते हैं, या फिर ये किड्स माने जाते हैं, बच्चे माने जाते हैं।
इनका अर्थव्यवस्था में योगदान करवाना। भारतीय संविधान भी कहता है कि चौदह साल से कम उम्र के बच्चों को आप किसी कार्य में इस श्रमिक के तौर पर इस्तेमाल करना वर्जित है। तो ये तो वो व्यक्ति हैं, ये वो लोग हैं जो शिक्षा दीक्षा में लगे रहते हैं, स्कूल गोइंग लोग हैं। फिर पंद्रह से चौसठ साल का आयु वर्ग, ये वो आयु वर्ग है जो कार्य करने की क्षमता रखता है। ये वो आयु वर्ग है जो कार्य करने की क्षमता रखता है। पहले हम लोग डिफाइन करने जा रहे हैं कार्यबल के कार्यबल है क्या। तो पंद्रह से चौसठ वर्ष की वो लोग हैं जो कार्य करने की क्षमता रखते हैं। पैंसठ प्लस वाले लोग निर्भर जनसंख्या का निर्माण करते हैं, निर्भर जनसंख्या का निर्माण करते हैं, मतलब ये किसी न किसी पर आश्रित होते हैं, रिटायर्ड लोग हैं, सीनियर सिटीजन हैं। तो रिटायर्ड का मतलब कि वो अब अपने चीजों के लिए किसी दूसरे पर निर्भर हो जाते हैं। बात समझ में आई? तो मानव संसाधन में, मानव संसाधन और जनसंख्या में पहले फर्क समझिए कि मानव जनसंख्या तीन तरह के लोगों को कंसिस्ट करता है, जीरो से पंद्रह, पंद्रह से चौसठ आयु वर्ग और पैंसठ प्लस आयु वर्ग के लोग। पैंसठ प्लस वाले निर्भर होते हैं, पंद्रह से चौसठ वर्ष वाले आयु वर्ग वाले वो लोग होते हैं जिनके पास कार्य करने की क्षमता होती है। ठीक है, अब ये कार्य करने वाली क्षमता में भी दो तरह के लोग हो सकते हैं, एक वो जिनके पास कार्य करने की इच्छा हो, एक वो जो काम करने के इच्छुक नहीं है। ठीक है, कुछ ऐसे लोग होंगे जो काम करने के इच्छुक हैं, कुछ लोग होते हैं काम करने के इच्छुक नहीं होते। श्रम बल के अंदर, श्रम बल जिसको आप कहते हैं वो वो लोग हैं जिनके पास कार्य करने की क्षमता भी हो और कार्य करने की इच्छा भी हो। अर्थात अगर हम लोग श्रम बल को परिभाषित करना चाहें तो श्रम बल यानी लेबर फोर्स, श्रम बल यानी लेबर फोर्स जनसंख्या का वह हिस्सा, या लिख लीजिए किसी राष्ट्र के जनसंख्या का वह हिस्सा जो कार्य करने की क्षमता रखते हैं, किसी राष्ट्र की जनसंख्या का वह हिस्सा जो कार्य करने की क्षमता रखते हैं तथा कार्य करने के इच्छुक होते हैं।
वो हिस्सा जो कार्य करने की क्षमता रखते हैं और कार्य करने के इच्छुक होते हैं, उनको कहते हैं आप श्रम बल। मतलब कि 15 से चौसठ वर्ष के आयु के जितने भी लोग हैं, या तो काम करना चाहते हैं और काम करने के इच्छुक हैं, उनको हम श्रम बल कहते हैं। ठीक है, तो मानव संसाधन का निर्माण किसी देश के श्रम बल से होता है। मानव संसाधन का निर्माण किसी देश के श्रम बल से होता है कि वो श्रम बल जो किसी संस्था में या किसी कंपनी में, फैक्ट्री में काम करके वहां के उत्पादकता को बढ़ाते हैं या समाज के लिए लाभकारी कार्य करते हैं, उनको कहते हैं आप श्रम बल। मानव संसाधन की जो परिभाषा लिखी है, इसमें यही बात लिखी गई कि मानव संसाधन दरअसल लोगों का वह समूह है जो श्रम बल का निर्माण करते हैं। इसके बाद इसके बाद हम लोग आते हैं श्रम बल के ऊपर, श्रम बल भागीदारी के ऊपर। श्रम बल को हम लोग समझ रखें कि आबादी में उन लोगों की कुल संख्या जो वर्तमान कार्य कर रहे हैं। देखिए इस बात को जो अभी हम लोगों ने डिफाइन किया कि 15 से चौसठ साल के आयु वर्ग के वो लोग, इसमें वो लोग हैं जो या तो कार्य कर रहे हैं, मतलब जिनके पास रोजगार है, कार्यरत हैं। दूसरा वो लोग जो रोजगार तो नहीं है, मतलब बेरोजगार हैं, पर काम करने की इच्छा रखते हैं। कि जो लोग बेरोजगार तो हैं पर काम करने की इच्छा रखते हैं, यानी कि सक्रिय रूप से काम करने की तलाश में है। काम करने की तलाश कौन करेगा? जो इच्छुक होगा। तो श्रम बल का निर्माण वो सारे लोग मिलकर के करते हैं जो या तो रोजगार जिनके पास है या जो बेरोजगार है लेकिन काम करने की इच्छा रखते हैं। कुछ ऐसे बेरोजगार होते हैं जिनके पास काम करने की इच्छा नहीं होती। जैसे मान लीजिए कि कुछ लोग 60 प्लस में रिटायर हो गए, 60 की उम्र में रिटायरमेंट हो गई। हम लोग बात करें श्रम बल किसके, 15 से चौसठ साल में, तो 60 से आगे जो चौसठ साल तक की उम्र है, पैंसठ साल तक की उम्र, ये पांच साल वो क्या कर रहे होंगे? काम करने की इच्छा नहीं है पर काम करने की उम्र में तो है, तो उन लोगों को काउंट नहीं किया जाएगा। बेसिकली उन लोगों को काउंट किया जाएगा जो, जो कार्य कर रहे हैं या कार्य करने की इच्छा रखते हैं। फिर नेक्स्ट बात है श्रम बल भागीदारी दर, कि श्रम बल भागीदारी दर क्या होता है। श्रम बल भागीदारी दर की गणना कुल आयु जनसंख्या द्वारा श्रम बल को विभाजित करके की जाती है। देखिए श्रम बल भागीदारी दर का मतलब ये होता है, पहले तो श्रम बल हम लोगों ने समझ लिया कि श्रम बल में कौन लोग, पैंसठ से चौसठ वाले, आयु वर्ग वाले कौन लोग जिनके पास या तो रोजगार है या कार्य की तलाश में है। लेकिन क्या पैंसठ से पंद्रह से चौसठ आयु वर्ग वाले सभी लोग ऐसा होंगे? कुछ ऐसे लोग भी तो इसमें होंगे ना जो काम की तलाश नहीं कर रहे होंगे, मतलब उनके पास बेरोजगार है और काम की तलाश भी नहीं कर रहे होंगे। ठीक है, तो श्रम बल भागीदारी जो होता है, श्रम बल के बात ये होती है, तो अगर इसकी भागीदारी दर निकाला जाए, श्रम बल की भागीदारी दर, श्रम बल भागीदारी दर, इसको कहते हैं labour force participation rate, LFPR। ये कितना होगा? ये होगा कि वो जितने लोग श्रम बल का निर्माण कर रहे हैं, मतलब कि पंद्रह से चौसठ आयु वर्ग वाले श्रम बल, पंद्रह से चौसठ आयु वर्ग वाले श्रम बल, इसको अगर कुल जनसंख्या से डिवाइड कर दिया जाए, पंद्रह से चौसठ वाली कुल जनसंख्या, समझ रहे हैं कि वो तमाम जनसंख्या, कुल जनसंख्या से अगर इसको डिवाइड कर दिया जाए तो इससे जो निकल करके आता है वो होता है श्रम बल भागीदारी दर। अर्थात अगर मैं इसको, अगर इसको बहुत साधारण शब्दों में लिखूं, अगर मान लीजिए कि इस, इस, इस कौन, इसको हमने ए नाम दिया, इसको हमने बी नाम दिया है, ये वो जो बेरोजगार वाली संख्या है इसको हमने बी नाम दिया है, तो एल एफ पी आर क्या होगा? एल एफ पी आर को हम लोग लिख सकते हैं कि this will be A divided by A plus B, मतलब कि श्रम बल की संख्या को कुल श्रम बल की संख्या से, यानी पंद्रह से चौसठ आयु वर्ग वाले कुल संख्या से डिवाइड कर दिया गया। ठीक है, अब हम लोग चलते हैं उस जन, उस परिभाषा पे जो हम लोग पढ़ रहे थे। देखिए आप फिर से परिभाषा को पढ़िए कि श्रम बल भागीदारी दर की गणना कुल आयु जनसंख्या द्वारा श्रम बल को विभाजित करके की जाती है। मतलब कि कार्य आयु जनसंख्या, मतलब कुल पंद्रह से चौसठ आयु वर्ग वाली जनसंख्या से श्रम बल को अगर विभाजित कर दिया जाए तो निकल करके आ जाता है श्रम बल भागीदारी दर।
ठीक है, श्रम बल भागीदारी दर कौन निकालता है? श्रम बल भागीदारी दर। यह एक एडिशनल इंफॉर्मेशन ये है कि भारत सरकार का एनएसएसओ, भारत सरकार के ministry of planning and implementation, योजना क्रियान्वयन मंत्रालय के अंदर एनएसओ राष्ट्रीय स्टैटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन, राष्ट्रीय सांख्यिकीय संस्था के द्वारा एलएफपीआर का हर साल गणना की जाती है। एलएफपीआर की गणना कौन करता है? एनएसओ। एनएसओ किसके अंदर है? Ministry of ministry of planning and statistic planning and implementation, MoSPI बोलते हैं। मॉस्पी के अंदर एनएसओ एक छोटा सा संस्था है। एनएसओ एलएफपीआर को हर साल निकाल करके देता है कि एलएफपीआर का। ये यह दिखाता है, एलएफपीआर यह दर्शाता है कि किसी देश के श्रम बल में कितने प्रतिशत पुरुषों का योगदान है, कितने प्रतिशत महिलाओं का योगदान है, कितने आयु वर्ग के लोगों को रोजगार मिल रहा है, कितने आयु वर्ग के लोगों ने रोजगार छोड़ दिया है। इस साल के एग्जाम के लिए ये टॉपिक इंपॉर्टेंट हो सकता है क्योंकि हाल ही में एलएफपीआर पर एनएसओ का आंकड़ा लगभग 20-25 दिन पहले आया था, जिसने बताया है कि भारत में बेरोजगारी की स्थिति क्या है, वो एलएफपीआर के द्वारा तय किया गया है। ठीक है, तो दो टॉपिक, दो छोटे छोटे डेफिनेशंस हम लोगों ने पढ़ लिए कि मानव संसाधन है क्या। उसमें हम लोगों ने समझा कि संसाधन, पहले समझे कि संसाधन क्या होता है, तो प्रकृति प्रदत्त वो सारी चीजें जो प्रकृति प्रदत्त वो सारी चीजें जो किसी देश की तरक्की में या कार्य बल का निर्माण करते हैं उसको कहते हैं संसाधन। सॉरी, संसाधन वो चीज है जो प्रकृति प्रदत्त है तथा मानव समाज के लिए लाभकारी है, उपयोगी है। फिर हमने पढ़ा कि मानव कैसे एक संसाधन है, तो दरअसल मानव ही वो कारक है जो प्रकृति प्रदत्त सभी साधनों को संसाधन में बदलता है। अर्थात मानव सबसे बड़ा संसाधन है। अर्थात मानव संसाधन, मानव हम खुद से ही संसाधन का निर्माण करता है, जिसे हम मानव संसाधन कहते हैं। अर्थात मानव या मानव का वह समूह जो किसी संस्था, किसी उद्योग, किसी प्रक्रम के लिए कार्य करता है तथा समाज तथा उद्योग तथा संस्था की तरक्की में अपना योगदान देता है, उसमें भागीदारी निभाता है, उसे कहते हैं मानव संसाधन। मानव संसाधन के बाद हमने समझा कि श्रम बल या कार्य बल का क्या अर्थ होता है। पंद्रह से चौसठ आयु वर्ग के वो लोग जो कार्य करने के, जो कोई रोजगार में है या बेरोजगार है परंतु कार्य करने की इच्छा रखते हैं, उन्हें आप श्रम बल के भीतर काउंट करते हैं। फिर श्रम बल भागीदारी दर क्या होता है, तो श्रम बल को पंद्रह से चौसठ आयु वर्ग के श्रम वर्ग को कुल जनसंख्या से, कुल उस आयु वर्ग के कुल जनसंख्या से विभाजित किया जाए तो श्रम बल दर का निर्माण होता है।
सिलेबस में नेक्स्ट टॉपिक है आपके पास नियोजिता एंड उत्पादकता, एम्प्लॉयबिलिटी एंड प्रोडक्टिविटी। देखिए एम्प्लॉयबिलिटी अपने आप नाम से क्लियर है कि एम्प्लॉयबिलिटी मतलब कि जिनको एम्प्लॉयमेंट के लायक समझा जाए, और वो कब समझा जाएगा? जब उनके पास वो सारे स्किल्स उपलब्ध होंगे। कोई कंपनी जो सर्च करोगे, मान लीजिए कोई कंपनी है और वो किसी व्यक्ति को रिक्रूट करना चाहता है, हायर करना चाहता है, नौकरी देना चाहता है, तो वो कुछ सेट ऑफ स्किल्स होगा जो उस व्यक्ति के अंदर देखना चाहता है। सपोज किसी व्यक्ति को अगर किसी एक फूड इंडस्ट्री में हलवाई के तौर पर या कन्फेक्शनर के तौर पर या शेफ के तौर पर अगर किसी कोई कंपनी उसको हायर करना चाहती है, तो वो देखेगी ना कि उस शेफ के पास वो खाना बनाने के सारे कलाएं, सारे गुण, सारे स्किल्स, सारे कौशल उपलब्ध हैं कि नहीं, तभी उसके उसका नियोजन किया जाएगा, मतलब तभी उसको चयनित किया जाएगा। तो नियोजिता क्या होती है? नियोजिता वो सारे कौशल, तार्किक समझ और व्यक्तिगत गुणों का समुच्चय है। मतलब उस व्यक्ति के अंदर जो कुछ भी गुण वो कंपनी ढूंढ रही है, वो सारे गुण अगर उसके अंदर उपलब्ध है तो उन गुणों का एक समुच्चय है जो किसी व्यक्ति को यानी कि ह्यूमन रिसोर्स को रोजगार हासिल करने और अपने चुने हुए व्यवसायों को सफल होने की अधिक संभावनाओं को बनाता है, जिससे संस्था, समुदाय, अर्थव्यवस्था का लाभ होता है। चलिए डेफिनेशन बहुत लंबा है, बहुत साधारण शब्द में समझते हैं कि किसी व्यक्ति को रोजगार अगर लेना है, किसी कंपनी में अगर चयनित होना है, तो तय बात है कि उसके पास कुछ ना कुछ स्किल्स होना चाहिए, कुछ सेट ऑफ स्किल्स होना चाहिए। दैट सेट ऑफ स्किल्स, उन वही गुणों के समुच्चय को हम कहते हैं नियोजिता। नियोजिता और नियोजन में फर्क है। नियोजिता वो गुण है जिसके कारण कोई व्यक्ति रोजगार के लायक समझा जाता है, रोजगार परक समझा जाता है, जबकि नियोजन वो प्रक्रिया है जिसके द्वारा उस व्यक्ति को रिक्रूट किया जाता है या नौकरी दी जाती है। बात समझिए, दोनों में फर्क है। नियोजन, एक बार फिर रिपीट करते हैं, नियोजन का अर्थ है वह प्रक्रिया जिसके द्वारा किसी व्यक्ति को नौकरी दी जाती है, जबकि नियोजिता किसी व्यक्ति के भीतर समाहित गुणों का वह समुच्चय है जिसके कारण वह व्यक्ति किसी पर्टिकुलर जॉब के लिए, किसी तय नौकरी के लायक समझा जाता है और चयन होने के बाद वह उन व्यवसायों में सफल होने की उसकी संभावना को बनाता है, ठीक है, जिससे संस्था, समुदाय को, अर्थव्यवस्था को लाभ पहुंचेगा। मान लीजिए कि आपके पास कोई स्किल सेट्स नहीं है और आपको किसी ऐसे, मान लीजिए, मान कि आपके पास कोई ऐसा स्किल सेट नहीं है, आप कभी आपने कोई ऐसा काम नहीं किया है जो एक कारपेंटर कर सकता है, और आपको अगर कारपेंटर के जॉब के लिए क्यों समझा जाएगा, नहीं बुलाया जाएगा। पर कारपेंटर के अगर जॉब का चयन है तो किसी व्यक्ति को बढ़ईगिरी यानी कि कारपेंटर का स्किल होना चाहिए। अगर वो स्किल नहीं है तो वो कारपेंटर के जॉब के लायक नहीं समझा जाएगा। सो नियोजिता इसकी क्या होगी कि वो स्किल जिसके कारण उसके चयन किया जाता है, और नियोजन होगा कुछ स्किल के आधार पर उसको चयन करके नौकरी दिया जाता है। तो नियोजिता और नियोजन में फर्क है।
नियोजिता कैसे हासिल की जाएगी? सबसे बड़ी बात कि किसी व्यक्ति को कैसे बनाया जाए। देखिए, भारत की समस्या, ये सारे सब्जेक्ट्स क्यों पढ़ रहे हैं, पहले तो समझना ये जरूरी है कि हमारे सिलेबस में ये सारी चीजें क्यों डाली गई। भारत इस समय एक ऐसे दौर से गुजर रहा है जहां पर जनसंख्या बहुत ज्यादा है, पर बहुत बड़ी जनसंख्या के पास वो समझ नहीं है, वो स्किल नहीं है, वो तार्किकता नहीं है, वो कौशल नहीं है जिसके कारण उसे रोजगार मिल सके। और यही एक बड़ी वजह मानी जाती है कि भारत में बेरोजगारी की दर बहुत ज्यादा है। तो बेरोजगारी को खत्म करने के लिए हमें नियोजिता पर फोकस करना पड़ेगा। ये देखना पड़ेगा कि क्या हमारे लोगों के भीतर, श्रम बल के भीतर नियोजिता है कि नहीं, अर्थात गुणों का समुच्चय है कि नहीं। अगर नहीं है तो उसको कैसे विकसित किया जाए। विकसित कैसे किया जाता है? तो सरकार उसके लिए तमाम ऐसे योजनाएं चलाती हैं। कौशल विकास योजनाओं के अंदर सरकार ऐसे तमाम योजनाएं चलाती हैं जिससे उस व्यक्ति के भीतर वो गुणों को, उन गुणों को स्थापित किया जाए जिससे वो किसी रोजगार के लायक बने, रोजगार परक बने और उसे रोजगार होने की संभावनाएं ज्यादा होंगी। ऐसे ही एक और टर्म है आपके सिलेबस में, उत्पादकता। उत्पादकता का मतलब क्या है कि प्रोडक्टिविटी। प्रोडक्टिविटी मीन्स कि किसी व्यक्ति को, मान लीजिए कि किसी व्यक्ति के की उत्पादकता कैसे तय की जाती है कि एक निश्चित समय में एक निश्चित काम को एक निश्चित कौशल के द्वारा उस व्यक्ति पर करने पर जिससे उस संस्था का आउटपुट मैक्सिमम होता है, उसको कहते हैं उत्पादकता। डेफिनेशन देख लीजिए, आमतौर पर किसी व्यक्ति, टीम या संगठन द्वारा निर्धारित समय सीमा के भीतर कुशलतापूर्वक कार्य करने तथा कुशल उत्पादन को अधिकतम करने की क्षमता को संदर्भित करते हैं। अर्थात वो सारे स्किल्स वो जिसके कारण काम के निर्धारित समय सीमा में खत्म कर दिया जाए तथा उत्पादन भी, उसका आउटपुट भी अधिकतम हो। निश्चित समय सीमा में कुशलतापूर्वक कार्य कर दिया जाए और उत्पादक कुल उत्पादन को अधिकतम हो। उदाहरण के लिए हम देख सकते हैं कि जैसे मान लीजिए कोई बिल्डिंग बनाना है, तो बिल्डिंग बनाने में क्या होता है आमतौर पर कि बहुत सारे मजदूर आते हैं। मजदूरों का कुछ क्रम देखेंगे कि सुबह साढ़े नौ बजे आएंगे, फिर आधा घंटा उनको काम करने के लिए तैयार होने में लगेगा, चाय पानी पियेंगे, फिर एक आध घंटे के बाद कहेंगे कि थोड़ा ब्रेक चाहिए, फिर वो सुस्ताएंगे आधे घंटे, फिर एक घंटे काम करेंगे, फिर लंच करने जाएंगे, दो घंटे बाद उधर से आएंगे। फिर तो इस तरह से क्या होता है कि जो काम दस दिन में होना चाहिए था, समय सीमा दस दिन है, वो काम तकरीबन बीस दिन में खत्म होगा। लेकिन अगर किसी व्यक्ति के पास वो कौशल हो, अगर उन मजदूरों के भीतर ये समझ हो कि नहीं, हमें ये काम दस दिन के भीतर करना है, सफलतापूर्वक करना है, और उसको सफलतापूर्वक करना है और उसमें कोई खामी भी ना हो, कुशलतापूर्वक करना है, मतलब निश्चित समय सीमा के भीतर कर देना है, तो उसको कहेंगे कि उसकी उत्पादकता ज्यादा है, 20 दिन वाली स्थिति में उत्पादकता कम है। सो बेसिकली कहने का मतलब ये है कि जब इसमें बहुत सारी चीजें हो सकती हैं, किसी व्यक्ति का काम के प्रति डेडिकेशन कितना है, अब कोई काम कर रहा है और उसको उसमें मन ही नहीं लग रहा तो वो कैसे करेगा, तो डेडिकेशन जितना ज्यादा होगा उस हिसाब से वो काम कर सकता है। दूसरा, उसके पास कुशलता नहीं है, मान लीजिए कि किसी को कारपेंटर का जॉब दे दिया अगर वो नहीं कर पाएगा क्योंकि उसके पास उसके कारपेंटरशिप करने का उसके पास बहुत स्किल्स नहीं है, तो जब स्किल्स डेवलप होंगी उसके बाद ही वो कोई काम कर सकता है। तो इस तरह की स्थिति में ये तय किया जाता है कि किसी संस्था की उत्पादकता, किसी व्यक्ति की उत्पादकता मैक्सिमम कैसे होगी अगर वहां पर काम करने वाले लोगों का, श्रमिकों का, श्रम बल का स्किल, कौशल बहुत ज्यादा होगा। और उस कौशल को विकसित कैसे किया जाएगा, अगर कौशल ज्यादा है तो कौशल विकसित करने के बाद उसकी उत्पादकता अपने आप बढ़ जाएगी, मतलब निश्चित समय सीमा के भीतर काम करना शुरू कर देगा। वो सब सारे काम कैसे होंगे, कौशल विकास योजनाओं से। तो आई होप आपको नियोजिता और उत्पादकता में फर्क समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं नियोजिता उत्पादकता के बाद। अब तक हम लोगों ने पढ़ा कि मानव संसाधन का सदुपयोग किया जा सकता है, वो बहुत यूजफुल हो सकता है। दूसरा, उसकी उत्पादकता क्या होती है। तीसरा, नियोजिता के बारे में क्या हो सकता है। और ये भी कि स्किल डेवलप कैसे उसका, उसका मैक्सिमम आउटपुट मिल सकता है। तो हमने पढ़ा कि मैक्सिमम आउटपुट के लिए क्या करना होगा कि उसके कौशल का विकास करना होगा, कौशल विकास करना होगा। कौशल विकास के सहारे किसी व्यक्ति के कुशलता को बढ़ाया जा सकता है, उसकी कार्य कुशलता को, कार्य कुशलता को बढ़ाया जा सकता है, इनहेंस किया जा सकता है। Once the, uh, once the skills and skill sets and the skill development program will happen, what will happen after that? Automatically इसकी employability, इसकी employability और employability के साथ साथ इसकी प्रोडक्टिविटी यानी उत्पादकता अपने आप बढ़ जाएगी। सो, कार्य कुशलता कैसे किया जाएगा? कौशल विकास के द्वारा। कौशल विकास का मतलब कि कैसे किसी व्यक्ति को मान लीजिए ट्रेनिंग दिया जाता है, ट्रेनिंग क्यों दिया जाता है किसी जॉब में? सोचिए, किसी व्यक्ति को जॉब के पहले ट्रेनिंग पीरियड में क्यों रखा जाता है? सो that कि वो यह समझ सके प्रशिक्षण के दौरान, वह यह समझ सके कि संस्था को उससे क्या उम्मीदें हैं, संस्था उससे क्या चाहता है, क्या-क्या जिम्मेदारियां वो कर सकता है, उसके जिम्मे क्या-क्या काम है, और जो काम वो पहले से सीख करके आया है संस्था के द्वारा रिक्वायर्ड स्किल्स को वो सीख सके, सेट ऑफ स्किल्स को वो सीख सके, मतलब कि वो सारे कौशल को सीख सके जिसके कारण उसका विकास होगा। तो वो कौशल विकास कैसे किया जाता है? ट्रेनिंग के द्वारा। ट्रेनिंग का इंस्टीट्यूट सिर्फ ये मत समझिए कि कंपनी में ही होते हैं, बहुत सारे इंस्टीट्यूट जैसे आईटीआई। आईटीआई में क्या होता है, लोगों को एक स्किल सेट सिखाया जाता है। आईटीआई में जाकर के फीटर और मैकेनिक्स का काम सीखते हैं लोग, फीटर मैकेनिक्स एटसेट्रा, ऐसे बहुत सारे काम होते हैं। उन सारे स्किल्स को आईटीआई में स्किल्स सिखाया जाता है। इन स्किल्स को सीखने के बाद इन स्किल्स को सीखने के बाद उन लोगों को रोजगार ढूंढने में बहुत आसानी होती है, किसी कंपनी में जाकर के वो रोजगार हासिल कर सकते हैं, एप्लीकेशन कर सकते हैं। तो इसलिए कौशल विकास का अपने आप में बहुत योगदान है। इसके लिए भारत सरकार बहुत सारी योजनाएं चलाती हैं। बहुत फेमस योजना है प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना। इसके चार चरण हो चुके हैं प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना के। ऐसे ही योजनाएं होती हैं, संकल्प योजना, बहुत सारी योजनाएं हैं जो भारत सरकार लगातार चला रही है लोगों के स्किल सेट्स को डेवलप करने में, ठीक है, कि लोगों के स्किल सेट को डेवलप किया जाए। तो स्किल डेवलपमेंट ऑफ इंडिया पे आते हैं। स्किल डेवलपमेंट ऑफ इंडिया का मतलब है किसी राष्ट्र के मानव संसाधन का अनुपात जो प्रकृति में उत्पादक है, कुशल मानव संसाधन कहलाता है। पहली बात तो ये समझना है, अभी तक हम लोगों ने समझ लिया कि मानव संसाधन क्या होता है, श्रम बल क्या होता है, श्रम बल के भागीदारी दर क्या होते हैं, नियोजिता एम्प्लॉयबिलिटी क्या होती है। नियोजिता के बारे में ध्यान रखें, it is a set of skills. तो सेट ऑफ स्किल्स अगर किसी व्यक्ति के पास होगा तो ऑब्वियस सी बात है वो संसाधन के तौर पे वह मानव अपने आप में संसाधन, मानव संसाधन बन जाएगा, वो किसी समाज के लिए, किसी संस्था के लिए काम करने के लायक होगा। तो मानव संसाधन का वह अनुपात, अब इसमें है स्किल एम्प्लॉयमेंट इन इंडिया, कुशल मानव संसाधन क्या होता है। दोनों का कोई मतलब नहीं है, दोनों अलग अलग चीजें। Skill development in India and कुशल मानव संसाधन। कुशल मानव संसाधन को लिखते हैं स्किल्ड ह्यूमन रिसोर्स, ठीक है। तो हम लोगों ने ये समझा कि ह्यूमन रिसोर्स क्या है। ह्यूमन रिसोर्स के बारे में समझा कि मानव 15 से चौसठ वर्ष के वो व्यक्ति जो कार्य करने के इच्छुक हैं या जिनके पास कार्य है, उन सभी लोगों को हम लोग कहते हैं मानव रिसोर्स। लेकिन मानव रिसोर्स, क्या मानव रिसोर्स से काम हो जाएगा? ठीक बात है कि मानव रिसोर्स है, पर अगर यही मानव रिसोर्स पर्टिकुलर स्किल के साथ हो, कुशल मानव संसाधन उसको बनाया जाए, मतलब उसके पास कुछ स्किल उसके अंदर ऐड कर दिया जाए, मतलब उसको ट्रेनिंग में भेजा गया, ट्रेनिंग पीरियड में जा करके उसने कुछ स्किल सेट सीख लिए, स्किल सेट सीख लिए, स्किल सेट सीखने से उसकी नियोजिता बढ़ जाएगी, उत्पादकता बढ़ जाएगी। जैसे उसके पास सेट ऑफ स्किल्स आ जाएगा, ये मानव मानव रिसोर्स, मानव स्किल्ड मानव रिसोर्स बन जाएगा, यानी कि स्किल्ड मानव रिसोर्स बन जाएगा, यानी कि कुशल मानव संसाधन बन जाएगा। तो मानव संसाधन वो लोग 15 से 64 साल के वो लोग हैं जिनके पास कार्य है या जो कार्य करने की इच्छा रखते हैं पर बेरोजगार हैं। उन तमाम मानव संसाधन में वैसे व्यक्ति जिनके पास कोई फॉर्मल ट्रेनिंग दिया गया हो किसी ऐसे कार्य के थ्रू, किसी कंपनी में, किसी आईटीआई में, किसी आईआईटीज में, इस तरह से उनके पास फॉर्मल ट्रेनिंग हो तो उनके पास कुछ पर्टिकुलर स्किल सेट आ जाता है। और जब वो स्किल सेट को हासिल कर लेते हैं तो वो बन जाते हैं स्किल्ड ह्यूमन रिसोर्स। किसी मुल्क की तरक्की में, किसी देश की तरक्की में, किसी देश की तरक्की में स्किल्ड ह्यूमन रिसोर्स का बहुत फायदा, बहुत योगदान होता है। जिस देश का स्किल्ड रिसोर्स जितना ज्यादा स्किल्ड होगा, जिस देश का ह्यूमन रिसोर्स जितना ज्यादा स्किल्ड होगा, उस देश में तरक्की उतनी ज्यादा होगी। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप यूएसए की बात करेंगे, अमेरिका की, तो यहाँ के लगभग 50% मानव मानव संसाधन ऐसे होते हैं जो स्किल्ड होते हैं। मतलब कुल 15 से 64 वर्ष की कुल आबादी का लगभग 50% हिस्सा होता है जो किसी न किसी फॉर्मल ट्रेनिंग जैसे आईटीआई इत्यादि से होकर के आता है। जापान में ये हिस्सा देखेंगे तो जापान में ये हिस्सा बहुत ज्यादा है, लगभग 70% के आसपास यहाँ के लोग, जापान में लगभग 70% के आसपास लोग यहाँ पर किसी न किसी, जापान में 78% के आसपास लोग स्किल्ड लेबर होते हैं। ऐसे ही नहीं ये सारे मुल्क तरक्की में भारत से आगे निकल गए, क्योंकि इनका ह्यूमन रिसोर्स बहुत ज्यादा स्किल्ड है। ऐसे ही आप देखेंगे चीन के बारे में देख लीजिए, भारत का सबसे बड़ा राइवल चीन का जो संसाधन, मानव संसाधन है, चीन में लगभग 24% है। और यही भारत की बात देख लीजिए, इंडिया में मात्र 4.7%, मात्र 4.7%। Isn't it very low? It is, it is very low. 4.7% मतलब कि हमारे यहाँ एचआर जो है, जितने मानव रिसोर्स में की जनसंख्या है, मानव रिसोर्स में 100 लोग में से सिर्फ चार साढ़े चार लोग ऐसे हैं जिनके पास फॉर्मल ट्रेनिंग है किसी संस्था के अंदर या आईटीआई के अंदर, उनके पास फॉर्मल ट्रेनिंग सिर्फ 4.7 लोगों के पास। मतलब बाकी के 95 लोग क्या कर रहे हैं?
जय श्री राम वाले लोग हैं कि जिनके पास कोई भगवान के दया से काम मिल गया तो मिल गया, स्किल सेट से काम नहीं मिल रहा है। सिर्फ चार दशमलव सात लोग हैं ऐसे फॉर्मल ट्रेनिंग है। आंकड़ा बहुत पुराना है, आंकड़ा हो सकता है दो हज़ार थोड़े चेंज हुआ हो, पर ऐसा नहीं कि चार दशमलव सात से ये सात दशमलव चार हो गया होगा, चार दशमलव सात से बढ़कर के पांच के आसपास आ जाएगा। ये आंकड़ा पुराना है, लगभग 2014-15 में, ऐसा इसलिए क्योंकि 2021 में तो कोई जनगणना हुई नहीं है, जनगणना नहीं हुई तो ये सारे आंकड़े आएंगे नहीं, तो इनफॉर्मल तरीके से आंकड़े आते हैं। पर 2014-15 और 2019-20 के जो इकोनॉमिक सर्वे भारत सरकार का आता है उसके अनुसार सिर्फ चार दशमलव सात प्रतिशत लोग किसी फॉर्मल ट्रेनिंग में जाते हैं। इतना ही नहीं, सिनेरियो इससे भी और बुरा ये है कि भारत में जितने लोग इंजीनियरिंग करते हैं लगभग 20 से 25 से 30 प्रतिशत, पच्चीस से 30 प्रतिशत इंजीनियर ही हैं जो मार्केट में रोजगार पाने के लायक हैं। एमबीए में सिर्फ 10 से बारह, बारह से 15 प्रतिशत ऐसे एमबीए हैं, एमबीए के स्टूडेंट हैं। ये एसोचैम का आंकड़ा है। एसोचैम भारत में उद्योगपतियों और कंपनियों की एक बड़ी संस्था है एसोचैम, उसके आंकड़े के अनुसार सिर्फ 20 से 30 परसेंट इंजीनियर और बारह से पंद्रह परसेंट एमबीए ही ऐसे हैं जिनको मार्केट में रोजगार उनके स्किल्स पर मिल सकता है। मतलब कि ये बड़े-बड़े संस्थाओं से, बड़े-बड़े कॉलेज से इंजीनियरिंग करने के बाद भी लोग उस स्किल सेट को नहीं पा रहे हैं जो मार्केट का डिमांड है आज के जमाने में। एमबीए से करके लोग मार्केट के डिमांड को फुलफिल नहीं कर पा रहे हैं, एसोचैम का आंकड़ा है। और फिर ये आंकड़े तब और भयानक दिखते हैं जब दिखता है कि सिर्फ चार दशमलव सात प्रतिशत लोग भारत में हैं जो किसी फॉर्मल ट्रेनिंग से होकर के आते हैं, आईटीआई जैसे ट्रेनिंग से आते हैं। इसका मतलब यह हुआ कि there is a dire need in India to go under the skill development programme, कि लोगों के पास ये बहुत ज्यादा आवश्यकता है कि कौशल विकास योजनाओं के तहत स्किल्स को सीखें, नए तरह के स्किल्स को सीखें। और भारत सरकार इसके लिए तमाम कोशिश कर रही है। तमाम ऐसे जगह ट्रेनिंग दी जाती है। एनसीवीटी का काम है जिसमें ऐसे काम सिखाए जाते हैं जैसे किसी को मान लीजिए कि शौक हो कि बढ़ईगिरी सीखना हो, किसी को शौक हो कि कन्फेक्शनरी मतलब हलवाई का काम, शेफ का काम सीखना हो, तमाम ऐसे एक एनसीवीटी के अंदर प्रोग्राम है। किसी को टेक्निकल ट्रेनिंग में जाना है तो उसके लिए फीटर बनने का, प्लम्बर बनने का, इलेक्ट्रीशियन बनने का, एसी रिपेयरिंग का, तमाम ऐसे कई सारे स्किल सेट्स आईटीआईज वगैरह में सिखाए जाते हैं। उसके अलावा आईटी सेक्टर में कि मोबाइल के लिए काम करना, मोबाइल रिपेयरिंग जैसा काम, लैपटॉप रिपेयरिंग जैसा काम, ऐसे तमाम काम भारत सरकार लगातार कोशिश कर रही है कि लोगों को इस आंकड़े को बढ़ाया जाए। और जितना ज्यादा ये आंकड़ा बढ़ेगा, भारत का लेबर फोर्स का पार्टिसिपेशन बढ़ेगा, लोगों के पास स्किल्ड लेबर बढ़ेंगे, स्किल्ड लेबर बढ़ेंगे तो उससे भारत की कुल जो अर्थ, भारत का अर्थतंत्र है, इकोनॉमिक्स है, उसको बहुत फायदा मिलेगा। सो, किसी राष्ट्र के मानव संसाधन का अनुपात जो प्रकृति में उत्पादक तो है, मतलब प्रोडक्टिव तो है, कुशल मानव संसाधन कहलाता है। प्रोडक्टिविटी पे हम लोग चर्चा कर चुके हैं। सो उत्पादक का मतलब अब ज्यादा इसमें डिस्कस करने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट है उपलब्धता।
कि मानव की उपलब्धता कैसे है। मानव संसाधन तो ठीक है, पर मानव संसाधन की उपलब्धता कैसे है? देखिए, मानव संसाधन की उपलब्धता जो आपके सिलेबस में लिखा गया है वो सिर्फ लिख दिया गया है कि उपलब्ध उपलब्धता के बारे में चर्चा करिए। अवेलेबिलिटी का क्या मतलब है? We should be very clear कि availability means there are two terms, it includes two terms. First is the कुशल मानव संसाधन, that is the skilled human resource, numbers of the skilled human resource, and the second इसका वितरण, इट्स डिस्ट्रीब्यूशन। पहली बात क्या है कि मानव संसाधन, number of the HR, availability का मतलब ये हुआ, अवेलेबिलिटी का मतलब ये हुआ, उपलब्धता का मतलब ये हुआ, उपलब्धता का मतलब ये हुआ कि इसका नंबर कितना है, नंबर ऑफ स्किल्ड एचआर, और इसका वितरण कैसा है, मतलब डिस्ट्रीब्यूशन कैसा है, वितरण कैसा है और संख्या कितनी है स्किल्ड एचआर के। दो तरह की बात, उपलब्धता, उपलब्धता का मतलब दो चीजें होती है कि नंबर कितना है और स्किल्ड। नंबर की चर्चा तो हम लोगों ने कर ली कि भारत में सिर्फ 4.7% एचआर ही ऐसा है, मानव कुल मानव संसाधन का सिर्फ 4.7% हिस्सा ही ऐसा है जो किसी ट्रेनिंग प्रोग्राम के तहत जाता है, औपचारिक ट्रेनिंग में जाता है, औपचारिक प्रशिक्षण के तहत जाता है। सो नंबर की बात तो हम लोगों ने कर ली है, फिर एमबीए और उसकी बात भी की है, डिस्ट्रीब्यूशन पे बात करते हैं। क्या भारत के सभी राज्यों में जो ह्यूमन रिसोर्स डिस्ट्रीब्यूटेड है क्या वो इक्वल स्किल्ड है, इक्वली स्किल्ड है? तो ऐसा नहीं है। रिसेंटली एक और आंकड़ा भी आया है जिसके अनुसार इंडिया स्किल रिपोर्ट 2024 आता है, इंडिया स्किल्ड रिपोर्ट 2024 है, इसके अनुसार ये बताया गया है कि केरल, तेलंगाना, इन राज्यों के जो स्किल्ड ह्यूमन रिसोर्स है इनकी एम्प्लॉयबिलिटी ज्यादा है, इनको रोजगार देने में कंपनियां प्रीफर करती हैं, जबकि कुछ राज्य ऐसे हैं जैसे बिहार, झारखंड एटसेट्रा, ऐसे राज्य, कुछ ऐसे राज्य हैं जिनको कंपनियां रोजगार देना प्रीफर नहीं करती, मतलब they are just labour supplier. ये वो लोग राज्य हैं जहां से सिर्फ अनस्किल्ड लेबर, जो जिनके पास कौशल नहीं है, वैसे लेबर्स, वैसे श्रम बल को पूरी दुनिया में ये अपने यहाँ से माइग्रेशन के शिकार होते हैं, प्रवासन होता है, यहाँ से लेबर्स जो अनस्किल्ड हैं वो आते हैं। स्किल्ड लेबर में प्रिफरेबल जगह कौन है? केरल और तेलंगाना। ऐसा इसलिए क्योंकि ये दोनों राज्य शिक्षा के स्तर पर, ह्यूमन रिसोर्स इंडेक्स के स्तर पर बहुत अच्छा करते हैं। सो डिस्ट्रीब्यूशन का मतलब ये है कि क्या जो स्किल्ड ह्यूमन रिसोर्स है, क्या हमारा अवेलेबिलिटी ऑफ किसका, availability of skilled human resource, क्या स्किल्ड ह्यूमन रिसोर्स भारत के पूरे सभी राज्यों में एक बराबर तौर से फैला हुआ है? तो इसका आंसर है कि नहीं, एक बराबर तौर से फैला हुआ नहीं है। इसमें दो बातें होती हैं, एक और दूसरा ये। तो इसका आंसर ये कि डिस्ट्रीब्यूशन भी ह्यूमन रिसोर्स का अलग अलग तरीके से है, अलग राज्यों में अलग तरीके से, इसके अलग अलग रीजन है। आप देखेंगे कि इन राज्यों में, जिन राज्यों में स्किल्ड ह्यूमन रिसोर्स के डिस्ट्रीब्यूशन में पिछड़े, वहां पर गरीबी बहुत ज्यादा है, वहां पर फॉर्मल एजुकेशन की ज्यादा दिक्कत है, वहां पर इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, अधोन्मुखी विकास नहीं होता है, तो इन राज्यों में ये दिक्कत है। जबकि तेलंगाना, केरला, इन राज्यों में शिक्षा का स्तर ऊंचा है, यहाँ पर लोगों के पास गरीबी कम है, प्रॉस्पेरिटी ज्यादा है, तो इसलिए इन राज्यों में स्किल्ड लेबर की संख्या ज्यादा है। इससे एक बात निकल करके आती है कि भारत सरकार को जरूरत है कि इन राज्यों पर फोकस करे, सो that कि यहाँ पर स्किल डेवलपमेंट का प्रोग्राम ज्यादा तेज चलाया जाए और जो लेबर अनस्किल्ड है उनको स्किल्ड बनाया जाए, और उससे न सिर्फ उन लोगों को फायदा होगा बल्कि पूरे देश की इकोनॉमी में तरक्की आएगी। दूसरा डिस्ट्रीब्यूशन का दूसरा मतलब, एक तो ये कि राज्यों के आधार पर डिस्ट्रीब्यूशन का क्या मतलब है, डिस्ट्रीब्यूशन का दूसरा मतलब ये भी है कि किस सेक्टर में, किस लेवल में भारत में जो रोज स्किल सेट होते हैं पूरी दुनिया में चार प्रकार से बांटे जाते हैं। स्किल सेट को चार प्रकार से बांटा जाता है। डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ स्किल सेट अगर आप पढ़ रहे हैं तो इसमें थोड़ा डिटेल में जाकर के पढ़ सकते हैं। अगर कौशल को बांट के, के वितरण की बात करें तो चार तरीके से होता है। लेवल वन, इनको लेवल में बांटा जाता है, लेवल वन, लेवल टू, लेवल तीन और लेवल चार। इनको चार तरीके से डिस्ट्रीब्यूशन को भी बांटा जाता है। मतलब कि जो स्किल्ड लेबर है, जो स्किल्ड लेबर है वो भी अलग अलग लेबर। पहले हमने क्या देखा, देखिए वितरण को फिर से एक बार समझते हैं। वितरण में अवेलेबिलिटी का मतलब ये हुआ, अवेलेबिलिटी का मतलब ये हुआ कि कार्य, अवेलेबिलिटी का मतलब ये हुआ कि जो कुशल कार्यबल है वो किन किन राज्यों में कैसे बटा हुआ है। अवेलेबिलिटी का मतलब दो पॉइंट है कि एक तो नंबर ऑफ स्किल्स कितनी संख्या है, दूसरा डिस्ट्रीब्यूशन कैसा है। नंबर ऑफ संख्या पर चर्चा हम लोगों ने कर ली है कि 4.7% लोग ऐसे हैं जो किसी फॉर्मल ट्रेनिंग के अंदर जाते हैं और राज्यों में अलग अलग है। फिर उसके बाद हमने पढ़ा कि डिस्ट्रीब्यूशन के केरल में ज्यादा स्किल्ड लेबर है और बिहार झारखंड में कम, ये सारी बातें की। उसके अलावा सेक्टर वाइज की जो स्किल सेट है, जो स्किल्ड लेबर है, उनके भी अलग अलग स्किल लेवल है। Skill level one, level two, level three, level four, उनको भी बांटा गया है अलग अलग। कौन किस लेवल में आता है, कितना लेवल में आता है, उसके लिए हमने यहाँ पर एक स्लाइड रखा हुआ है, आप देख सकते हैं। लेवल वन में वो लोग आते हैं जो सरल व नियमित शारीरिक कुछ मैनुअल कार्यों से जुड़े कौशल से लो, जुड़े लोग हैं। वो स्किल्स जो इंसान शारीरिक रूप से करता है, जैसे लेवल वन में कौन है, आपके घर में मेड आती होंगी या मेड आता होगा, जो भी है, घर खाना बनाने के लिए, साफ सफाई के लिए आपके मोहल्ले में लोग आते होंगे, या फिर सीवर में, सीवर में से में उतर करके नाले की सफाई करने वाले लोग, या फिर प्लम्बर जैसे लोग, वो सारे लोग जिसमें सॉरी वो सारे लोग जिसमें शारीरिक इस्तेमाल ज्यादा होता है, कोई स्किल सेट की आवश्यकता नहीं होती, कोई बहुत स्किल की जरूरत नहीं, कोई ट्रेनिंग की जरूरत नहीं है, कोई बहुत पढ़े लिखे होने की जरूरत नहीं है, सिर्फ शारीरिक कुशलता से वो कार्य किया जाए, वो सारे लोग लेवल वन में आते हैं। कौन से लोग हैं लेवल वन में? हॉकर है, स्ट्रीट वेंडर है, गार्डनर है, कुक है, हाउस होल्ड सर्वेंट है, कंस्ट्रक्शन वर्कर है, मतलब कि जो घरों में काम करते हैं, कुक है, रसोईया है, माली है, ठेल गली में ठेला लगाने वाला है, हॉकर है, मैसॉन है, मजदूर है, कंस्ट्रक्शन वर्कर में काम करने वाले मजदूर हैं, ये सारे लोग आते हैं लेवल वन में। They don't need any special kind of expertise, they don't need any special kind of skill set. Level two में कौन आते हैं? जो थोड़ा बहुत मशीन संचालन कर लेते हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स के गैजेट संभाल लेते हैं, उपकरण से संबंधित कौशल देख लेते हैं। जैसे कोई व्यक्ति हो जो एक तरह से कलर का काम कर ले, या हो सकता है वो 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 व्यक्ति जो कंप्यूटर बना चलाना सीख ले, M S Office, M L Excel सीखा हुआ हो, या ऐसे बहुत सारे जॉब होते हैं जिसमें इलेक्ट्रॉनिक्स उपकरण, मोबाइल बनाना सीख लिया हो, लैपटॉप की रिपेयरिंग सीख लिया हो, वो सारे लोग आते हैं लेवल टू में। जैसे आर्टिशियन, इलेक्ट्रीशियन है, प्लम्बर है, आर्टिशियन है, बार्बर है, मैकेनिक्स है, टेलर। देखिए इसके लिए किसी स्कूल जाने की जरूरत नहीं है, किसी कॉलेज जाने की जरूरत नहीं है, ये, ये वो स्किल सेट्स हैं जो आप सीख सकते हैं जनरेशन बाय जनरेशन और बाय द प्रैक्टिस. तो ऐसे लोग जैसे प्लम्बर है, इलेक्ट्रीशियन है, आर्टिशियन है, जैसे घर में प्लम्बिंग का काम करने आता होगा, इलेक्ट्रीशियन एसी बनाने, बिजली बनाने काम, तो छोटे मोटे स्किल सेट सीख करके मशीन संचालन करने वाले लोग लेवल टू में आते हैं। तो डिस्ट्रीब्यूशन भी इनका अलग अलग है। लेवल तीन में कौन आते हैं? लेवल तीन में वो लोग आते हैं जो विशेष गणना, जैसे क्लर्क का जॉब है, किसी ऑफिस में क्लर्क हो गया, किसी ऑफिस का के रिकॉर्ड को मेंटेन करने वाले लोग हैं, ये सारे लोग सुपरवाइजर लोग हैं, ये सारे लोग आते हैं लेवल तीन में। और लेवल चार में आते हैं उच्च स्तर के लोग जो तथ्यात्मक ज्ञान के थ्रू अपने बुद्धि के हेल्प लेकर के, अपने ज्ञान के सहारे, अपने नॉलेज के सहारे वो क्या करते हैं कि डिसीजन मेकिंग कैपेसिटी रखते हैं, निर्णय लेने की क्षमता रखते हैं। जैसे कोई एमडी हो, जैसे कोई बड़ा इंजीनियर हो, उस तरह के लोग होते हैं लेवल चार में। ठीक है, लेवल चार में आते हैं डॉक्टर, लॉयर, चार्टर्ड अकाउंटेंट और तमाम लोग आते हैं। अब ये तो वो स्किल सेट को बांटा गया कि लेवल वन का स्किल, लेवल टू का स्किल, लेवल थ्री का स्किल, लेवल फोर का skill. We were talking about the distribution. एक बात तो समझ में आ गई होगी कि लेवल वन में कौन है, लेवल टू में कौन है, लेवल तीन में कौन है और लेवल चार में किस तरह के लोग हैं। अब देखना है कि जो स्किल लेबर है उनके डिस्ट्रीब्यूशन कितना है। ये बहुत ही अलग तरीके का आपको दिखेगा कि लेवल वन में कुल कुल जनसंख्या का लगभग 30 प्रतिशत लोग लेवल वन में आते हैं, लगभग छप्पन प्रतिशत लोग लेवल टू में आते हैं और लगभग ग्यारह प्रतिशत, कितना हो गया, छप्पन तीस, ग्यारह प्रतिशत लोग आते हैं लेवल तीन में और फिर बचा सो तीन प्रतिशत लोग आते हैं लेवल चार में। क्या आप ये डिस्ट्रीब्यूशन देख पा रहे हैं? छप्पन प्रतिशत लोग आते हैं लेवल टू में, तीस प्रतिशत लोग आते हैं लेवल वन में, मतलब ये दोनों कंबाइंड मिलकर के बना देते हैं छियासी प्रतिशत। लेवल वन में कौन आते थे? अब याद करें, लेवल वन में वो लोग आते थे जो किसी गार्डनर है, रसोईया है, आ, माली है, आ, किचन में काम करने वाले आपके मेड हैं, हेल्पर्स हैं या फिर स्ट्रीट वेंडर्स हैं, ये लोग आते थे लेवल वन में। मतलब देयर इज नो स्पेसिफाइड और रिक्वायर्ड स्किल्स और कोई ऐसा बहुत ट्रेनिंग की जरूरत नहीं है। प्लम्बर टाइप लोग, इंजीनियर टाइप लोग, इलेक्ट्रीशियन टाइप लोग जो थोड़ा बहुत स्किल के सेट की जरूरत है लेकिन उसके लिए कोई फॉर्मल डिग्री की जरूरत नहीं, वो आते हैं लेवल टू पे। ये लेवल वन और लेवल टू मिलकर के ही भारत के लेबर फोर्स का लगभग छियासी प्रतिशत हिस्सा बनाते हैं। So there is a dire need, there is a बहुत बहुत ज्यादा आवश्यक है कि यहाँ से मैक्सिमम लोगों को इस स्किल सेट में भेजा जाए, मतलब उनके स्किल का इन्हेंसमेंट हो। बहुत सारे लोगों को अच्छे इंजीनियर बनाने की जरूरत है, अच्छे डॉक्टर बनाने की जरूरत है, उससे क्या होगा कि टोटल इनकम बढ़ेगा। So what we are observing, distribution of skills का मतलब ये हुआ कि किस लेवल में कितने प्रतिशत लोग काम कर रहे हैं। इससे ये पता चलता है कि भारत सरकार की योजनाएं या सरकार को कैसी योजनाएं बनानी चाहिए कि लेवल वन से लेवल टू से लोगों के अधिक से अधिक संख्या में लेवल तीन और लेवल चार की तरफ प्रोग्रेस हो। So there is a dire need for the skill development in India. तो डिस्ट्रीब्यूशन का मतलब, अवेलेबिलिटी का मतलब ये हुआ, एक बार फिर से रिपीट कर लें हम लोग चीजों को, अवेलेबिलिटी का मतलब ये हुआ कि नंबर ऑफ कितने एचआर है, ह्यूमन रिसोर्स की संख्या कितनी है और वो डिस्ट्रीब्यूशन कैसा है। संख्या का मतलब ये था कि कितने प्रतिशत श्रम बल को, कितने प्रतिशत टोटल मानव संसाधन को ट्रेनिंग से औपचारिक प्रशिक्षण मिलता है, तो वो चार दशमलव सात प्रतिशत है। और डिस्ट्रीब्यूशन का मतलब ये हुआ कि किस राज्य में कितने, किस तरह से वितरित है, और उसका दूसरा मतलब ये हुआ कि किस लेवल में कितने प्रतिशत कार्यबल काम करता है, जो हमने बड़े विस्तार से यहाँ पर समझा है। ये दो तीन टॉपिक्स जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि नियोजिता क्या होती है, अवेलेबिलिटी उपलब्धता क्या है, प्रोडक्टिविटी क्या है, इन सब पे चर्चा कर सकते हैं। अब है मानव संसाधन विकास एचआरडी। देखिए, मानव संसाधन के बारे में हम लोगों ने बहुत सारा पढ़ लिया कि मानव संसाधन क्या क्या पढ़ लिया? मानव संसाधन होता क्या है, उसकी अवेलेबिलिटी, मानव संसाधन की productivity, skill development, distribution, employability और स्किल सेट, श्रम बल, श्रम बल भागीदारी दर, इन तमाम चीजों की चर्चा करने के बाद बात आती है मानव संसाधन विकास। मानव संसाधन के विकास की अति आवश्यकता है। क्यों आवश्यकता है मानव संसाधन विकास की? क्योंकि जितना ज्यादा विकसित होगा हमारा मानव संसाधन, जितना ज्यादा स्किल्ड होगा, जित मानव संसाधन विकास का सीधा सीधा मतलब है कि स्किल डेवलपमेंट, श्रम बल का जितना ज्यादा स्किल डेवलपमेंट होगा मानव संसाधन उतना ही मजबूत होगा। तो मानव संसाधन विकास का सीधा सीधा मतलब है कि स्किल डेवलपमेंट। किसी मानव संसाधन को कुशल मानव संसाधन में विकसित करने की प्रक्रिया को मानव संसाधन विकास कहते हैं। मतलब कि एक साधारण एचआर है जो काम करने की इच्छा, एचआर मतलब ह्यूमन रिसोर्स है, यहाँ पर एचआर मतलब किसी कंपनी का एचआर नहीं जो ह्यूमन रिसोर्स संभालते हैं। एचआर का मतलब वो व्यक्ति जो किसी देश के लिए संसाधन के तौर पर अब उपलब्ध है, उसको किसी फॉर्मल ट्रेनिंग प्रोग्राम के द्वारा, प्रक्रियाओं के द्वारा ट्रेनिंग प्रोग्राम में भेजा गया, जिससे उसका स्किल और इन्हेंसमेंट हुआ, स्किल की इन्हेंसमेंट हुआ, बढ़ोतरी हुई, और स्किल जब बढ़ेगा तो वो फिर कैसे वापस आएगा? डेवलप्ड ह्यूमन रिसोर्स, विकसित मानव संसाधन के तौर पर वह डेवलप्ड हो जाएगा। और जितना ज्यादा मानव संसाधन का विकास होगा इकोनॉमी को उतना ज्यादा फायदा होगा। क्यों? क्योंकि जितना ज्यादा मानव संसाधन का विकास होगा उसकी प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी, और जितनी ज्यादा प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी, एम्प्लॉयबिलिटी बढ़ेगी, उतना ही ज्यादा वो देश की तरक्की में योगदान दे सकता है। इस अवधारणा की शुरुआत लियोनार्ड नाडलर ने की थी। लियोनार्ड नॉडलर ने इसकी स्थापना की थी उन्नीस सौ उनहत्तर में। ऐसा नहीं है कि मानव संसाधन का विकास इसके पहले नहीं था। We should be very clear कि लियोनार्ड नॉडलर के पहले भी मानव संसाधन की चर्चा हुई थी। एल्टन मियो के सिद्धांत पढ़ेंगे, वहां पर भी मानव संसाधन की चर्चा होती है। पर जो मॉडर्न वर्ल्ड है, मॉडर्न दुनिया है, जिसमें इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन 3.0 की बात करिए, ये जो आधुनिक दुनिया है, मतलब 1970 के दशक के बाद दुनिया बहुत तेजी से बदला है। कोल्ड वॉर का एरा धीरे धीरे खत्म हो रहा है, लोगों को छोटे छोटे कंट्रीज में इंडस्ट्रीज आ रही हैं। तो उस वक्त मानव संसाधन की अवधारणा को, जो आधुनिक मानव संसाधन की अवधारणा को, यानी कि द्वितीय विश्व युद्ध के बाद के जो मानव संसाधन की अवधारणा दिया है, उसको लियोनार्ड नॉडलर ने दिया है, जो आजकल सारे जगह चला जाता है। पहले मानव संसाधन पर चर्चा की जाती थी कि लोगों को बुद्धि बढ़ाओ, स्किल बढ़ाओ तो ये काम हो जाएगा, पर इसके लिए एक अलग से डिपार्टमेंट बनाना, इसकी महत्ता को समझना, उसको समझ के थियराइज करना और थियोरेटिकल वे में उसको प्रेजेंट करना, प्रेजेंट करके किसी कंपनी के के लिए उपयोग करना और उपयोग करके उसकी प्रोडक्टिविटी को बढ़ाना, ये तमाम काम लियोनार्ड नाडलर के सिद्धांतों पर किया गया है। इसलिए मानव संसाधन की अवधारणा की जिम्मेदारी लियोनार्ड नाडलर को दी जाती है। इनको क्रेडिट दिया जाता है कि लियोनार्ड नाडलर ही नहीं मानव संसाधन की अवधारणा को विकसित किया। उनके अनुसार क्या है मानव संसाधन, ये आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू में इंपॉर्टेंट है कि आप ऐसे आंसर्स लिखेंगे। जैसे आपसे पूछा जाए कि मानव एग्जाम में पूछा मानव संसाधन से आप क्या समझते हैं, तो आप क्या लिखेंगे? मानव संसाधन को संसाधन विकसित करने की प्रक्रिया को मानव संसाधन कहते हैं। ठीक बात है, आपका आंसर सही है, पर उतना इफेक्टिव नहीं होगा। उसको सब्सटेंशिएट करने के लिए, उसको बल देने के लिए आप लिख सकते हैं कि मानव संसाधन विकास की अवधारणा उन्नीस सौ उनहत्तर में लियोनार्ड नॉडलर द्वारा दी गई थी, जिनके अनुसार मानव संसाधन मानव संसाधन का विकास एक विशेष समय के भीतर संचालित संगठित गतिविधियों की एक श्रृंखला है और व्यवहार में बदलाव लाने के लिए डिजाइन किया गया है। इसका मतलब क्या हुआ कि एचआरडी इज अ सीरीज, देखिए एक श्रृंखला है, देखिए लिखा गया है कि बदलाव में लाने की एक श्रृंखला है, किसी विशेष समय के भीतर संचालित संगठित गतिविधियों का। इन सारे शब्दों पर जोर डालिएगा कि it is a series of activities. श्रृंखला का मतलब कि सीरीज ऑफ ट्रेनिंग प्रोग्राम किसी निश्चित समय सीमा में, विद इन फिक्स्ड टाइम पीरियड। क्या मतलब बहुत बड़े बड़े वर्ड्स हैं। आप ऐसे समझिए कि किसी कंपनी में अगर आपका रिक्रूटमेंट होता है तो कंपनी कहती है कि पहले आपका तीन महीने की ट्रेनिंग होगी। ट्रेनिंग के दौरान आपको अलग अलग काम सिखाया जाता है, मतलब कि सीरीज ऑफ स्किल्स सिखाई जाती हैं, श्रृंखला सिखाई जाती है। एक काम, दो काम, तीन काम, हो सकता है कि आपको किसी दिन कैसे रिप्रेजेंट करना है वो सिखाया जाए, किसी दिन सिखाया जाएगा कि कैसे टीम वर्क करना है, कोई नया स्किल आपको सिखाया जाएगा, कम्युनिकेशन स्किल सिखाए जा सकते हैं, वे ऑफ प्रेजेंटेशन सिखाया जाएगा। तो ऐसे तमाम सीरीज ऑफ स्किल सिखाए जाएंगे आपको कितने दिन में, तो तीन महीने के ट्रेनिंग पीरियड में, मतलब निश्चित टाइम पीरियड में। और ये सीरीज लगातार होंगे कि पहले थोड़ा इजी काम, कंपनी के इन्वायरमेंट को समझिए, इन्वायरमेंट समझने के बाद आपके स्किल्स पे काम किया जाएगा, स्किल्स के बाद आपके रिप्रेजेंट, उसके रिप्रेजेंटेशन, उसको कैसे दुनिया के सामने रखना, उस पर काम किया जाएगा। ऐसे तमाम सीरीज आपको एक निश्चित समय सीमा के भीतर सिखाया जाता है, जिसको आप कहते हैं एचआर ट्रेनिंग प्रोग्राम, जिसके अंदर किसी चीजों को ट्रेनिंग दी जाती है। तो नाडलर ने अपने विचारों में यही कहा था कि मानव संसाधन विकास एचआरडी एक विशेष समय सीमा के भीतर संचालित संगठित गतिविधि यानी ऑर्गेनाइज्ड एक्टिविटी की एक श्रृंखला है, सीरीज है, जो व्यवहार में बदलाव लाने के लिए डिजाइन में किया जाता है। मतलब कोई एम्प्लॉय किसी कंपनी के बाहर जो उसका व्यवहार था और उसको उसकी कंपनी के भीतर लाने के लिए उसके व्यवहार में क्या परिवर्तन करना पड़ेगा, इन तमाम चीजों के संगठित गतिविधियों की श्रृंखला को ही मानव संसाधन विकास कहते हैं लियोनार्ड नाडलर के मुताबिक। उसके बाद आता है कि इसको मापा कैसे जाता है। इसमें एक चीज और समझिए कि मानव संसाधन का विकास फिर होगा कैसे। मानव संसाधन इंडेक्स पर जाने के पहले हम लोग जो इसमें पढ़ लेते हैं कि मानव संसाधन का विकास कैसे किया जाएगा। मानव संसाधन के विकास के लिए भारत में बहुत चुनौतियां हैं। क्या चुनौतियां भारत में? भारत में देखिए इंफ्रास्ट्रक्चर सही नहीं है। इंफ्रास्ट्रक्चर का मतलब ये हुआ कि भारत की जो संरचनात्मक स्थिति है, मूलभूत संरचना जिसको कहते हैं आप, मूलभूत संरचना की कमी है। भारत में ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट्स की कमी है, ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट्स नहीं है, जो हैं उनके यहाँ इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, आईटीआईज हैं तो उनके यहाँ लैब नहीं है, लैब है तो उनके यहाँ कोई स्किल सिखाने वाला ट्रेनर नहीं है, तो इसकी दिक्कत है। दूसरी बात, अगर इन सब के बीच सबसे बड़ी दिक्कत है कि भारत में गरीबी बहुत ज्यादा है। ठीक है, भारत में गरीबी बहुत ज्यादा है, इकोनॉमिक चैलेंजेस हैं, आर्थिक चुनौतियां बहुत ज्यादा हैं, लोगों के पास इतने पैसे नहीं हैं कि वो जा करके स्किल ट्रेनिंग कर सकें, लोगों के पास इतने पैसे नहीं है कि वो जाकर के ट्रेनिंग प्रोग्राम के अंदर अपने आप को एनरोल करें और एनरोल करके फिर ट्रेनिंग सीखें। तो इकोनॉमिक चुनौ, आर्थिक चुनौतियां भी बहुत ज्यादा है। तीसरी दिक्कत भारत में और भी है कि लोग जागरूकता की कमी है, अवेयरनेस की कमी है। क्या मतलब? भारत कई तरह के जॉब होते हैं, white collar job, black blue collar job, pink collar job. जैसे किसी व्यक्ति व्हाइट कॉलर जॉब वो होते हैं जो किसी बड़े पोस्ट पर होते हैं, एमडी है, आईएएस अधिकारी है, या किसी सरकारी अधिकारी है, इस तरह के लोगों को बोलते हैं व्हाइट कॉलर जॉब।
कि जो समाज में अच्छे माने जाते हैं। ब्लू कॉलर जॉब वो जॉब होते हैं जैसे कोई इलेक्ट्रीशियन है, प्लम्बर है, ये ये माने जाते हैं ब्लू कॉलर जॉब। और फिर आता है pink collar job. Pink collar job वो होते हैं जो माना जाता है कि महिलाओं के लिए सेफ जॉब है, बैंकिंग है, टीचिंग है। ये समाज की अवधारणाएं हैं। अब इसको लेकर के लोग अवेयर नहीं है। बताइए, एक व्यक्ति साधारण किसी कंपनी में काम करता होगा, वो कंपनी में काम करके पंद्रह हजार रुपए पर मंथ कमा रहा होगा, लेकिन वो जिट जाट में ऐसा चलेगा जैसे मान लो कि वो किसी कंपनी को डायरेक्ट कर रहा है, एमडी है। वहीं एक व्यक्ति जो घर घर जाकर के इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिक का रिपेयरिंग करता होगा, इलेक्ट्रीशियन है, वो व्यक्ति, इलेक्ट्रीशियन व्यक्ति अगर वो पर डे का एक हजार रुपये भी कमा रहा है, एक हजार रुपये पर डे, तो भी उसको समाज में उस उस तरह से नहीं देखा जाएगा जैसा ये कंपनी में काम करने वाला जो पंद्रह हजार रुपये पर मंथ कमा रहा है और ये एक हजार रुपये पर डे कमा रहा है, मतलब ये तीस हजार रुपये कमाएगा। पर फिर भी इसकी अहमियत और उसकी अहमियत में दिक्कत होगी, लोग इसके तरफ ज्यादा भागेंगे, खास करके वो लोग जो सोशल स्ट्राटा में अपने आप को ऊपर मानते हैं, सामाजिक परिदृश्य में अपने आप को ऊपर मानते हैं, वो ऐसे जॉब करना नहीं चाहते। प्लम्बर का जॉब नहीं करेंगे, इलेक्ट्रीशियन का जॉब नहीं करेंगे, बढ़ई का काम नहीं करेंगे, जा करके किसी प्राइवेट कंपनी में पंद्रह हजार रुपये काम कर लेंगे, पर हजार रुपये पर डे वाला ये काम नहीं करेंगे। तो इस तरह के जो सामाजिक अड़चने हैं उसको लेकर के जागरूक नहीं है लोग, अवेयरनेस नहीं है कि क्या क्या काम आगे हो सकता है। चौथी दिक्कत है, भारत में सबसे बड़ी दिक्कत है एजुकेशन सेक्टर, जो कि last but not the least सबसे महत्वपूर्ण है एजुकेशन, शिक्षा स्तर का। आप चाहते तो हैं कि लेवल टू से लेवल थ्री में लोगों को कन्वर्ट किया जाए, लेवल थ्री से लेवल फोर में लाया जाए, पर लोगों के पास वो शिक्षा स्तर नहीं है, वो कैसे काम करेंगे, इन चीजों को समझेंगे नहीं, सीखेंगे नहीं। और शिक्षा बहुत महत्वपूर्ण है कि शिक्षा अगर उचित नहीं मिलेगा, क्योंकि शिक्षा की शुरुआत होती है प्राइमरी क्लासेस से, प्राइमरी क्लासेस से अगर शिक्षा की शुरुआत होती है तो अगर वो प्रक्रिया अच्छी नहीं होगी तो लोगों को काम करने में मदद नहीं मिलेगी। तो ऐसे तमाम चीजें हैं जिसको लेकर के बहुत सारी चुनौतियां हैं। इसके अलावा और भी चुनौतियां हैं, इतना ही नहीं, जेंडर बेस्ड चुनौतियां हैं, कौशल भी गरीबी है, आर्थिक असमानताएं हैं, योग्य प्रशिक्षकों का अभाव है, प्रशिक्षण संस्थानों का अभाव है, विशाल जनसंख्या वाला देश है, पूरे जनसंख्या को मैनेज करना मुश्किल है, भारत विकासशील देश है। तो ऐसे तमाम और भी चुनौतियां हैं जो एचआरडी के रास्ते में राह का रोड़ा बनता है। तो कैसे दूर किया जाएगा ये सब? ये तो वो चीजें हैं जो चैलेंजेस हैं, ये ये है एचआरडी के चैलेंजेस, मतलब चुनौतियां। जाहिर सी बात है चुनौतियां हैं तो इसको दूर करने के कुछ उपाय भी होंगे। तो क्या कैसे किया जा सकता है, how can we how can we develop our HRD, human resource development कैसे किया जा सकता है, एचआरडी कैसे किया जा सकता है, एचआरडी कैसे किया जा सकता है? तो सबसे पहला ज़ोर डाला जाना चाहिए शिक्षा पर। शिक्षा पर सुधार, आपने देखा होगा कि भारत सरकार ने इसीलिए एनईपी लाई है, NEP 2020 new education policy, और इसके अंदर न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 में बहुत सारे काम ऐसे किए गए हैं जिसके थ्रू स्किल डेवलपमेंट बच्चों के अंदर क्लास फाइव सिक्स से ही करना है, स्किल डेवलपमेंट की बात करनी। दूसरा, स्किल ट्रेनिंग प्रोग्राम के द्वारा प्रशिक्षण उपलब्ध करवाइए। समझ रहे हैं कि प्रशिक्षण के द्वारा ये काम किया जा सकता है। गांव-गांव में प्रशिक्षण केंद्र खोला जाए, वहां पर लोगों को ट्रेन किया जाए, क्लस्टर सेंटर बनाया जाए, वहां पर लोगों को ट्रेन किया जाए, उन ट्रेन करने के बाद उनको रोजगार परक बनाया जाए, फिर उनके लिए रोजगार की संभावनाओं की भी तलाश किया जाए, स्किल डेवलपमेंट के थ्रू किया जा सकता है। फिर रहे टाइम एंड फिनेंशियल मैनेजमेंट, आर्थिक समय और आर्थिक प्रबंधन के द्वारा भी लोगों को, लोगों के पास पैसा नहीं है, आर्थिक प्रबंधन किया जाए। हमने देखा कि चुनौतियों में यह था कि गरीबी एक बड़ी वजह है जिसके कारण लोग स्किल डेवलपमेंट में नहीं जाते हैं। तो आर्थिक प्रबंधन किया जाए, कैसे किया जाएगा आर्थिक प्रबंधन? कि किसी को सब उसको आर्थिक प्रबंधन में उसको मदद दिया जाए, या फिर हो सकता है कि इंस्टीट्यूट्स में उसके ट्रेनिंग का फीस या जो भी है वो मुफ्त कर दिया जाए, इससे आर्थिक प्रबंधन में उसको मदद मिलेगी। ठीक है, ऐसे तमाम काम है जिसके द्वारा एचआरडी किया जा सकता है। तो बेसिकली हम लोग ये समझना चाह रहे हैं कि ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट है क्या। ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट का मतलब लियोनार्ड नाडलर की अवधारणा थी, उन्नीस सौ उनहत्तर में उन्होंने दिया था। उनके अनुसार किसी व्यक्ति को एक सीमित समय सीमा में संगठित रूप से संगठित रूप से एक समायोजित श्रृंखला, स्किल सेट की श्रृंखला के तहत गुजरना होता है, उस प्रोसेस से उसका स्किल डेवलपमेंट होता है। इसमें चुनौतियां क्या क्या हैं भारत में स्किल डेवलपमेंट को लेकर के, तो हमने देखा कि गरीबी है, शिक्षा व्यवस्था की दिक्कत है, आधारभूत संरचनाओं की कमी है, ऐसे तमाम चीजें। तो उन चीजों को दूर किया जाए कैसे, शिक्षा में सुधार करके, स्किल ट्रेनिंग प्रोग्राम के थ्रू और टाइम एंड फाइनेंशियल मैनेजमेंट के थ्रू, इन चीजों से इसको दूर किया जा सकता है। दुनिया भर में एचआरडी को देखने वाली संस्था है जो पूरी दुनिया में एचआरडी को देखती है कि ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट कैसे होता है, किस देश का ह्यूमन रिसोर्स कितना है, उसको लेकर के देखने का काम करता है।
ठीक है, उसको लेकर के पूरी दुनिया में इसका एक, पूरी दुनिया में हर मुल्क देश के लिए, हर देश के लिए यूएनडीपी जो है, United Nation Development Programme, UNDP, UN का एक संस्था है, यूनाइटेड नेशन में आपने पढ़ा होगा कि इकोसॉक, यानी कि आप पार्ट टू का ये है, पार्ट टू में आपने पढ़ा होगा पेपर सेवन का ही कि यूनाइटेड नेशन संयुक्त राष्ट्र संघ के तीसरे सबसे प्रमुख अंग है इकोसॉक। इकोसॉक के अंदर बहुत सारी एजेंसीज होती हैं, बहुत सारे प्रोग्राम होता है, फंड होते हैं। जैसे एजेंसीज में आईएमएफ आपके सिलेबस में है, वर्ल्ड बैंक है, प्रोग्राम में यूनेप है, यूएनडीपी है, फंड में यूनिसेफ है, पॉपुलेशन फंड है, ऐसे बहुत सारे फंड। उन्हीं में से एक एक प्रोग्राम के तहत इकोसॉक का अंग है यूएनडीपी। यूएनडीपी के यूएनडीपी का काम क्या है कि हर साल Human Development इंडेक्स लाती है, Human Development इंडेक्स जारी करती है। यह है क्या Human Development इंडेक्स? इसके तहत किसी देश के, इसके तहत दुनिया भर के तमाम देशों के विकास की स्थिति को, कि कौन कितना विकसित है, उसको सूचीबद्ध किया जाता है, सूचीबद्ध किया जाता है इस इंडेक्स के द्वारा, और उसमें हर देश को रैंक दिया जाता है कि उसका क्या रैंक है। किसने ये काम किया था, <clears throat> आपसे पूछा जाता है कि किसने ये काम किया था, तो मकबूल उल हक थे, महबूब उल हक थे, महबूब उल हक उनका नाम था, मकबूल नहीं महबूब उल हक उनका नाम था। उन्होंने ये काम किया था। महबूब उल हक पाकिस्तान के एक वैज्ञानिक थे, पाकिस्तान के पाकिस्तान के फाइनेंस मिनिस्टर भी रहे थे, पाकिस्तान के थियरिस्ट थे, थिंकर थे। इन्होंने कहा कि ये जीडीपी, जीवीए, जितनी चीजों से किसी देश के विकास को मेजर करते हो आप, जीडीपी, जीवीए, जीएनपी, जीएनआई, इन तमाम चीजों से विकास के पर को मापते हो, पर ये शुद्ध विकास नहीं देता। जैसे बात करें हम लोग जीडीपी की, विकास कैसे मापा जाता है किसी देश का, तो किसी देश के कितना विकसित है ये तय करने के लिए आमतौर पे लोग कहते हैं कि जीडीपी इतने ट्रिलियन हो गया तो जीडीपी इतने मिलियन हो गया। कुछ लोग जीडीपी की जगह जीएनपी मानते हैं, ग्रॉस नेशनल इनकम कितना है, जीएनआई की बात करते हैं या ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट की बात करते हैं। तीसरा, कुछ लोग जीवीए करते हैं, ग्रॉस वैल्यू एडेड, ये सब इकोनॉमिक्स में आपने पढ़ा होगा। चौथा, हो सकता है कि परचेजिंग पावर पैरिटी की बात की जाए, परचेजिंग पावर पैरिटी किसी देश के खरीदने की क्षमता की बात करते हैं। कुछ लोग हैप्पीनेस इंडेक्स की बात करते हैं कि जीएचआई ग्रॉस हैप्पीनेस इंडेक्स की बात करते हैं। महबूब उल हक के अनुसार ये सारे मेथड जो हैं ये कंप्लीट पिक्चर नहीं देते हैं कि किसी देश के विकास कितना है, कंप्लीट पिक्चर नहीं देते हैं। जैसे जीडीपी में जीडीपी पर कैपिटा करके देखिए, जो आज कहते हैं आपके भारत की जीडीपी बहुत ऊपर है, जीडीपी, भारत जीडीपी के मामले में दुनिया भर में कौन से पोजीशन पर है? आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि जीडीपी में भारत दुनिया भर में किस पोजीशन पर है अर्थव्यवस्था में, तो शायद आप कमेंट बॉक्स में वो बताएंगे। लेकिन जीडीपी पर कैपिटा में भारत एक सौ उनतीसवें स्थान पर है पूरी दुनिया में, शायद एक सौ उनतीस में, अभी रिसेंट रिपोर्ट में एक सौ उनतीसवें स्थान पर है। तो आप सोचिए कि भारत जीडीपी के मामले में पांचवें स्थान, चौथे स्थान पर रहने की बात करता है, पर कर, पर कैपिटा हर व्यक्ति का जीडीपी एक सौ उनतीसवें स्थान पर है। तो कंप्लीट पिक्चर जीडीपी से नहीं मिलता है। जीएनपी, जीएनआई भी वही बात है कि कंप्लीट पिक्चर नहीं मिलता है। सो महबूब उल हक ने, भारत के ही एक वैज्ञानिक थे अमर्त्य सेन, नोबेल पुरस्कार भी मिला है, अमर्त्य सेन के साथ मिल करके इन्होंने एक मेथोडोलॉजी डेवलप की जिसके थ्रू हर देश का एचडीआई निकाला जाएगा, एचडीआई इंडेक्स निकाला जाएगा कि एचडीआई इंडेक्स में कौन सा देश कहाँ है, और जिस देश के एचडीआई इंडेक्स से पता चलेगा कि कौन सा देश कितना विकसित है। तो अगर आपसे एग्जाम में ये पूछा गया कि महबूब उल हक के कार्यों की चर्चा करिए, तो महबूब उल हक पाकिस्तान के बहुत बड़े विचारक थे जिन्होंने human resource development HDI human development index यानी कि मानव विकास सूचकांक, मानव विकास सूचकांक की अवधारणा का आविष्कार किया। मतलब इन्होंने मानव विकास सूचकांक की थियोरी दी है जिसके अनुसार किसी देश की तरक्की के लिए मेजर किया जाता है। क्या होता है मानव विकास सूचकांक? उसमें क्या होता है कि किसी देश की औसत उपलब्धि तीन पार्ट पे देखा जाता है। एक लंबा और स्वस्थ जीवन, मतलब लाइफ एक्सपेक्टेंसी एट बर्थ, जीवन प्रत्याशा कहते हैं कि जीवन प्रत्याशा, जन्म के समय किसी व्यक्ति की जीवन प्रत्याशा क्या है, अर्थात ये। <clears throat> दूसरा शिक्षा का स्तर, एजुकेशन और नॉलेज का स्टेटस देखता है कि किसी देश में शिक्षा का क्या स्तर है। और तीसरा कि सभ्य जीवन स्तर का होना, मतलब लिविंग कंडीशन क्या है, अर्थात इसमें हेल्थ की चर्चा की जाती है। किसी देश के जीवन स्तर के स्तर क्या है, इन तीन चीजों पर, तीन पैरामीटर पर इनके अलग-अलग किसी देश के लिए इंडेक्सेस निकाले जाते हैं। इंडेक्सेस कैसे निकाले जाते हैं? वो निकाले जाते हैं, ज्योमेट्रिक मीन लिया जाता है इन तीनों इंडेक्सेस का, तीनों इंडेक्स का ज्योमेट्रिक मीन ले करके और उसको कैलकुलेट किया जाता है।
देखिए ये यूएनडीपी की वेबसाइट का स्क्रीनशॉट है। यूएनडीपी में तीन चीजें ली गई हैं, लाइफ लॉन्ग हेल्दी लाइफ, किसी व्यक्ति का जीवन कितना लंबा है, नॉलेज क्या है और डिसेंट स्टैंडर्ड क्या है। मतलब कि किसी देश का लाइफ एक्सपेक्टेंसी एट बर्थ और उसका हेल्थ का इशू क्या है, उस देश में स्वास्थ्य कैसा चल रहा है। दूसरा देखा जाता है कि उसकी स्कूलिंग कितनी हो रही है उस देश में, कितने साल एवरेज स्कूलिंग किसी देश में हो रही है। और जीएनआई पर कैपिटा, मतलब पीपीपी की जो बात हम लोग कर रहे थे कि उसका इनकम पर कैपिटा कितना है, उस देश में व्यक्तियों का, एक व्यक्ति का इनकम कितना है। इन तीनों चीजों को, तीनों चीजों का इंडेक्स अलग-अलग निकाला जाता है। इन तीनों के इंडेक्स को लेकर के ये इंडेक्स अलग निकाला जाता है, ये इंडेक्स अलग और ये इंडेक्स अलग। इन तीनों के इंडेक्स को, इसको बोल लीजिए, इसको आप बोल सकते हैं कि इंडेक्स ऑफ हेल्थ, इसको बोल सकते हैं index of, index of education, इसको बोल सकते हैं इंडेक्स ऑफ लाइफ। इन तीनों के इंडेक्स को लेकर के ज्योमेट्रिक मीन लिया जाता है। ज्योमेट्रिक मीन का मतलब ये होता है, देखिए मीन भी दो तरह से होते हैं। आ, माध्य निकालना आपने बचपन की क्लास में सीखा होगा। माध्य कैसे निकालते हैं, माध्य निकालने का कॉन्सेप्ट आपने बचपन में सीखा होगा। माध्य भी दो तरीके से, अभी हम लोग दो तरीके से पढ़ेंगे, ऐसे कई तरीकों को होते हैं। आपने पढ़ा होगा समांतर माध्य यानी कि एपी, गुणात्मक माध्य यानी कि जीपी, ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन, और एक और होता है एचपी, हार्मोनिक मीन। इन तीनों में सबसे बढ़िया आंकड़ा, जो सबसे बढ़िया माध्य निकालने का आंकड़ा है, वो गुणात्मक माध्य से आता है। जैसे मान लीजिए, तो थोड़ा सा गणित का पार्ट यहाँ पे शामिल कर लेते हैं कि ए, बी और सी का अगर आपको माध्य निकालना है तो इनका अरिथमेटिक मीन निकालने के लिए कुछ नहीं, साधारण इनको जोड़ते थे और तीन से डिवाइड कर लेते थे। गुणात्मक माध्य कहता है कि नहीं, गुणात्मक माध्य निकालने के लिए A into B into C करो और उसका फिर घनमूल ले लो। अगर इनका गुणात्मक माध्य निकालना है तो घनमूल ले लो और हार्मोनिक मीन रहने देते, वो मैथ का पार्ट है। तो हम लोग यहाँ पर जीएनआई कैसे निकाला जाता है, जीएनआई निकालने के लिए इन तीनों इंडेक्स का, जीएच का, जीआई का और जीएल का एक साथ ज्योमेट्रिक मीन ले लिया जाता है। मतलब कि अगर जी ए, अगर आपको निकालना हो, एचडीआई का फॉर्मूला अगर लिखना हो आपको कि एचडीआई का क्या फॉर्मूला होगा जो महबूब उल हक ने निकाला होगा, तो वो होगा घनमूल ऑफ किसका, आई एच हेल्थ वाला factor into I of education वाला factor into index of life वाला फैक्टर। इन तीनों को घनमूल लेकर के, इन तीनों का घनमूल ले लिया जाता है और इससे देश को निकाला जाता है कौन सा देश कितनी तरक्की पर, जिसकी जितनी रैंकिंग आएगी उस हिसाब से माना जाएगा कि कौन सा केस देश कितना डेवलप्ड है। यूएनडीपी की ही वेबसाइट पर आप देखेंगे जाकर के तो आपको मिलेगा।
कि भारत के बारे में जो 2022 के एचडीआई इंडेक्स जो लेटेस्ट आया है उसमें भारत का पोजीशन कहाँ है। तो भारत की कुल जो जो नंबर है 0.644 है और इस हिसाब से भारत का पोजीशन क्या होगा ये आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि भारत का पोजीशन ओवरऑल टोटल कितना आएगा एचडीआई इंडेक्स पे 2022 में। भारत के देखिए लाइफ एक्सपेक्टेंसी सड़सठ दशमलव सात साल है, बारह दशमलव छह ईयर्स यहाँ पर लोगों की स्कूलिंग होती है और छह दशमलव छह साल इसमें लोगों के मीन ऑफ स्कूलिंग और एक्सपेक्टेड ईयर ऑफ स्कूलिंग बारह साल है और gross national income per capita इतना डॉलर में रुपए में पाया जाता है। सो बेसिकली आज के लिए हम लोग इसको इतना ही रखते हैं, आज के लिए हम लोग इतना ही रखते हैं कि हम लोगों ने क्या क्या पढ़ा एक बार देख लेते हैं कि ह्यूमन रिसोर्स होता क्या है। पहले हम लोगों ने रिसोर्स पढ़ा कि साधन क्या होते हैं, जैसे हमने कहा कि मिट्टी है तो मिट्टी को ईंट में बनाया गया तो वो संसाधन बन जाएगा, और जब तक मिट्टी पड़ा है वो सिर्फ और सिर्फ साधन, यानी प्रकृति प्रदत्त वो सारी चीजें जो हमारे लिए उपयोगी बन जाए, यूजफुल बन जाए, उसको कहेंगे रिसोर्स। रिसोर्स को, मिट्टी को ईंट बनाने वाला कौन है? तो ही इंसान है, मानव है, यानी कि मानव प्रकृति का दिया हुआ सबसे बड़ा रिसोर्स है। So human itself can be resource. फिर हमने पढ़ा कि ह्यूमन रिसोर्स है, इसके कैसे रिसोर्स में इसका फायदा उठाया जाएगा, तो जब ये स्किल्ड ह्यूमन रिसोर्स होगा, जब इसके पास कौशल होगा, कौशल कैसे विकसित किया जाएगा, तो ट्रेनिंग के थ्रू, ट्रेनिंग दे करके, अच्छी शिक्षा दे करके उसको उसका कौशल विकसित किया जा सकता है। अच्छी शिक्षा के थ्रू कौशल विकसित किया जा सकता है। कौशल विकसित होगा तो इससे क्या होगा, इससे लोगों की एम्प्लॉयबिलिटी यानी कि नियोजिता, एम्प्लॉयबिलिटी यानी नियोजिता और प्रोडक्टिविटी यानी कि उत्पादकता बढ़ेगी, और जब उत्पादकता बढ़ेगी तो जाहिर सी बात है कि वो किसी भी देश के आर्थिक स्थिति में योगदान देंगे और उससे किसी देश की आर्थिक उन्नति होगी। फिर हमने पढ़ा कि स्किल्ड लेबर वर्क्स का भारत में अवेलेबिलिटी क्या है, उपलब्धता क्या है। उपलब्धता में हमने पढ़ी दो चीजें कि नंबर्स कैसे हैं, कितने नंबर में, इसमें हमने पढ़ा था कि चार दशमलव सात प्रतिशत ही भारत में ऐसे लेबर्स हैं जो आ, किसी इनफॉर्मल ट्रेनिंग के थ्रू जाते हैं। और फिर हमने पढ़ा कि इसका डिस्ट्रीब्यूशन कैसा है, डिस्ट्रीब्यूशन मतलब किस लेवल में, लेवल वन में कितने हैं, लेवल टू में कितने परसेंट है, लेवल थ्री में कितने परसेंट है, जो रिस्पेक्टिवली हमने पढ़ा कि थर्टी परसेंट लेवल वन में आते हैं, फिफ्टी सिक्स परसेंट लेवल टू में आते हैं, ग्यारह परसेंट लेवल थ्री में आते हैं और बचा हुआ तीन परसेंट चला जाता है लेवल फोर में। इसका मतलब किसी भी देश की ये कोशिश होती है कि हमेशा इस इसमें से लेबर्स की संख्या को उसकी स्किल डेवलपमेंट के थ्रू लेवल तीन और लेवल चार में बहुत ज्यादा बढ़ाया जाए। कैसे बढ़ाया जाए इसकी कोशिश होती है, और वो उसको बढ़ाने के लिए सरकार क्या करती है कि उसके लिए स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम चलाया जाता है।
स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम चलाया जाता है। इसमें बहुत सारे प्रोग्राम की चर्चा हम लोग कर सकते हैं। आप देख सकते हैं इसमें कि पीएम के वी वाई होता है, संकल्प योजना होता है, इसी के थ्रू अप्रेंटिसशिप होता है, प्रशिक्षुता कहते हैं, ये भी एक फेवरेट टॉपिक है, कल इसकी चर्चा करेंगे। प्रशिक्षुता होता है, ऐसे तमाम चीजें जिसके थ्रू इसका डेवलपमेंट होता है। इसी में भारत सरकार की और भी योजना है, स्किल डेवलपमेंट योजना है, स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम है, कौशल विकास योजना जिसको कहते हैं, स्किल इंडिया प्रोग्राम है। इसमें टोटल चार हो चुके हैं स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम। इस, फिर इसके स्किल इंडिया डिजिटल है। इन तमाम योजनाओं के थ्रू लोगों का कौशल विकास किया जा रहा है और जो लोग भी इस बार Mains लिखने जा रहे हैं उनके लिए स्किल डेवलपमेंट इंडिया प्रोग्राम बहुत इंपॉर्टेंट ये चर्चा में रहा है, इस पर आप जरूर पढ़ करके जाइएगा। इन दो चीजों पे, अप्रेंटिसशिप पे और स्किल डेवलपमेंट इस प्रोग्राम पे बहुत चर्चा कर पढ़ करके जाइएगा। तो स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम के थ्रू उनका डेवलपमेंट किया जा सकता है। इसके अलावा हमने पढ़ा कि एच डी आई क्या होती है, कौन निकालता है, यू एन डी पी निकाल निकालता है एच डी आई। एच डी आई देने वाले कौन थे, महबूब उल हक थे। किसके साथ काम किया था, तो वो उन्होंने काम किया है भारत के अमर्त्य सेन के साथ। तो इन तमाम चीजों पर हमने चर्चा की, कुछ महत्वपूर्ण मुद्दे हम लोगों ने आज डिस्कस किए हैं, कुछ महत्वपूर्ण टॉपिक्स डिस्कस किए हैं। आई होप कि आपके काम का होगा। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग मिलेंगे तो फिर आगे डेमोग्राफिक डिविडेंड की चर्चा करेंगे, डेमोग्राफिक डिविडेंड की चर्चा करेंगे कि डेमोग्राफिक डिविडेंड क्या होता है। फिर हम लोग कुछ इंस्टीट्यूट्स के बारे में बात करेंगे, कौन-कौन से इंस्टीट्यूट्स हैं जो इस पर काम करते हैं, और नेशनल एजुकेशन पॉलिसी की चर्चा करेंगे। तीन चार चीजें हम लोग इसमें डिस्कस करेंगे अगले दो दिनों में, तो बने रहिएगा। आई होप अगर आपके कुछ सवाल हो तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर डालिए। Thank you.